Hello everyone, welcome to the SSP platform. So ये आपका जो चैप्टर है वो हम फोर्थ के बाद जो है वो थर्ड करने लग रहे हैं। जैसे कि मुझे सिलेबस को लेके थोड़ी सी कंफ्यूजन थी कि थर्ड चैप्टर इस सिलेबस में है कि नहीं है, लेकिन आपका थर्ड चैप्टर सिलेबस में है। अब आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स के लिख के ना मुझे ये बता दीजिएगा कि आपका वन, नाइन एंड सिक्सटीन, ठीक है, ये तीन चैप्टर जो हैं वो सिलेबस में नहीं आ रहे हैं, और ऊपर से आपके कुछ कुछ चैप्टर्स के कुछ कुछ पार्ट्स यानी कि कुछ कुछ टॉपिक जो है ना, they are also not included in the syllabus. तो सबसे पहला टास्क जो आप लोगों के लिए होने वाला है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जितने भी बच्चे ये वीडियो देखेंगे वो ये बताएंगे, जो भी बच्चे यहाँ से प्रिपरेशन कर रहे हैं कि सिर्फ आपके ये चैप्टर्स नहीं आ रहे हैं ना, बाकी तो सारे चैप्टर्स आपके आ रहे हैं। आज का सेशन है one shot video human reproduction की हम बात करेंगे, chapter number 3 of your NCERT. And with this human reproduction वाला आपका जो सेगमेंट है या रिप्रोडक्शन वाला ऑल टुगेदर जो सेगमेंट है वो भी आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलें शुरू करें आज के साथ। देखिए रिप्रोडक्शन की जब हम बात करते हैं, again I will start with a line जो कि एक बहुत ही फेमस मूवी के अंदर आई गई थी कि इधर you die और you reproduce. आपके पास दो ही ऑप्शन है, या तो आप ऐसे ही मर जाओ या आप रिप्रोड्यूस करो। No species on this earth, ये कोई भी ऐसी प्रजाति नहीं है, कोई एक भी ऐसी स्पीशीज नहीं है जो ये चाहती है कि उसकी स्पीशीज खत्म हो जाए या एक्सटिंक्ट हो जाए। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपकी स्पीशीज चलती रहे चलती रहे तो you have to make the variation. आपको विभिन्नताएं यानी कि वेरिएशन लानी पड़ेगी, और ऊपर से ये होना चाहिए कि वेरिएशन लाने के लिए रिप्रोडक्शन सेक्सुअल होना चाहिए, कभी भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से वेरिएशंस नहीं आते हैं। तो मैं अगर यहाँ पे ह्यूमन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन लिखूंगी तो भी लाइन बिल्कुल ठीक होगी, क्योंकि हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं। The organism who reproduce sexually, और ह्यूमंस और कुछ एनिमल्स या मैक्सिमम एनिमल्स एक्चुअली वो सारे के सारे रिप्रोड्यूस करते हैं by the mean of sexuality. Sexual जो है ना ये वेरिएशंस के लिए इंपॉर्टेंट होता है, एवोल्यूशन के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहते हैं कि पृथ्वी पे, अर्थ पे इवॉल्वमेंट होती रहे विद टाइम, न्यू चीजें जो है वो आती रहें, तो हमें हमेशा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को प्रेफर करना चाहिए। As far as humans are concern, humans are the most ex, most advance type of the animals in the animal segment, right. आप जब सारे एनिमल्स को पढ़ते हो तो जो ह्यूमंस हैं वो मैमल्स में आते हैं, स्तनधारी जिन्हें कहते हैं, और स्तनधारी में भी सबसे ऊपर जो एनिमल रखा हुआ है, जो ऑर्गेनिज्म रखा हुआ है, वो है human. Human reproduce by sexually. Sexual में मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जो है वो मौजूद होते हैं। So two different organisms are present, male या फिर फीमेल। आपके पास तीसरा जेंडर ट्रांसजेंडर होता है जिनकी सेक्सुअलिटी जो है वो क्लियर नहीं होती है, और उस उस रीजन का, उसका एक रीजन ही होता है कि ट्वेंटी थर्ड क्रोमोसोम जो है, जिसको हम सेक्स क्रोमोसोम के नाम से जानते हैं, वो यहाँ पे एब्रीविएशन लेके आया है या उसमें कुछ परेशानी है। आज हम बात करने वाले हैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन के मेल एंड फीमेल पार्ट पे। पहले मेल और फीमेल पार्ट को पढ़ेंगे, फिर स्पर्मेटोजेनेसिस और ऊजेनेसिस पढ़ेंगे जो गैमीट की फॉर्मेशन की बात करता है। स्पर्मेटो और ऊजेनेसिस पढ़ने के बाद फर्टिलाइजेशन पे आएंगे। फर्टिलाइजेशन के बाद फीमेल बॉडी में जो जाइगोट बनता है उसमें आगे क्या क्या चेंजेस होते हैं, गैस्ट्रोला, ब्लास्टुला, ये सारे चेंजेस की बात करेंगे। और फाइनली इम्प्लांटेशन जो हो रहा है, that is conceive of the embryo या कंसीव ऑफ द चाइल्ड या इम्प्लांटेशन जिसे कहते हैं, वो यहाँ पे करने वाले हैं। चैप्टर रिवीजन कर रहे हैं, so I highlight the important topic, बहुत इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स होते हैं उनको हाईलाइट करेंगे और जिस इस चैप्टर से जो जो सेगमेंट से क्वेश्चन आ सकते हैं उन उन पे हम बात करने वाले हैं। So let's start with this human reproduction. Chapter शुरू होता है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से। हमारे पास एक मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, एक फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। Males are contributing the sperms in the fertilization. Males में मेल जो कंट्रीब्यूट करते हैं वो स्पर्म्स कंट्रीब्यूट करते हैं और स्पर्म्स का प्लॉइडी जो है वो हैप्लॉइड होता है, ठीक है। फीमेल का जो कंट्रीब्यूशन है that is with the ovum या फिर एग जो कि प्लॉइडी रखता है N. Female body is contributed also to develop the embryo और for the formation of the embryo, क्योंकि फीमेल्स में यूट्रस होता है इसी रीजन की वजह से। Why males can not be pregnanted? क्योंकि मेल्स में यूट्रस नहीं होता है, ठीक है। Females have the pregnancy phase क्योंकि वो जो रिलेटिवली हार्मोन्स होते हैं वो फीमेल्स में ही प्रोड्यूस होते हैं and females have this uterus, right. So let's start with the male reproductive system. देखिए मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की मैं बात करूं तो चार चीजें आपको याद रखनी है। पहला, अ पेयर ऑफ टेस्टीज, ठीक है, a pair of testes. Testes exactly वो पॉइंट है जहां पे स्पर्म्स की फॉर्मेशन हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड जो है वो बोला जाता है डक्ट सिस्टम, नलिका तंत्र इसको हिंदी में कहते हैं, जहां से स्पर्म की फॉर्मेशन होने के बाद स्पर्म्स इजैक्यूलेट कर रहे हैं, स्पर्म्स जो है वो बाहर निकल रहे हैं। थर्ड पॉइंट आपका जो रहेगा एक्सेसरी ग्लैंड्स के बाद आपके पास कुछ हार्मोनल सिस्टम है। डक्ट सिस्टम के बाद आपके पास कुछ हार्मोन्स हैं जिनको आप एक्सेसरी ग्लैंड्स का नाम दोगे और इन ग्लैंड्स में आपके पास आएंगे तीन हार्मोन्स। एग्जाम में आपसे हार्मोन्स पूछे जाते हैं। और उसके बाद फोर्थ पॉइंट पे रहेगा आपके पास external genital organ, external genital organ, external genital organs. तो your male reproductive system is made up of four parts. A pair of testes, pair of testes का मतलब हो गया दो, यानी कि दो टेस्टीज जो है वो अवेलेबल है। ये टेस्टीज के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स जो है वो मौजूद होते हैं, जहां पे एग्जैक्टली इस तरीके से आपकी ट्यूब्स बने होते हैं या पिरामिड्स जैसे बने होते हैं। If we cut a section of testes, हमको ऐसे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स जो है वो नजर आएंगे, जहां पे आपके पास डक्ट्स होती हैं और स्पर्म्स को बनाने का काम यहीं पे किया जाता है। सो टेस्टीज जो है ना वो स्पर्म की फॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Testes are the, testes are the important part जहां पे स्पर्म्स की फॉर्मेशन होती है। टेस्टीज कवर होते हैं by the layer called the scrotum. Scrotum layer testes को क्या करती है, टेम्परेचर प्रोवाइड करती है। जो टेस्टीज हैं they are located outside the body, यानी कि आउटर एब्डोमिनल। क्या बोलते हैं, टेस्टीज कहाँ पे लोकेटेड है हमारी, outer abdominal. If we talk about the male reproductive system, outer abdominal में ये टेस्टीज जो है वो लोकेटेड होती है और ये स्पर्म्स की फॉर्मेशन करती हैं, ठीक है। अब ये जो टेम्परेचर है वो मेंटेन होना चाहिए। आप याद रखिए कि स्पर्म की फॉर्मेशन तभी होगी जब बॉडी से 2 टू 2.5 डिग्री सेल्सियस लोअर होगा temperature, 2 to 2.5, 2 to 2.5 degree Celsius. ज्यादा ठंड में स्पर्म्स की फॉर्मेशन पॉसिबल नहीं होती है, बहुत ज्यादा ठंड होगा तो स्पर्म्स फॉर्म नहीं कर पाते हैं। गर्मी जो होती है ना, that that actually helps in the formation of the sperms. तो 2 टू 2.5 स्क्रोटम की लेयर जो होती है वो उसको ये जो टेम्परेचर है वो प्रोवाइड करती है। तो टेस्टीज दो are covered in the scrotum. Scrotum क्या कर रही है, उसको कवर कर रही है ताकि टेम्परेचर मेंटेन किया जा सके। So this is the testis, pair of testis. Second duct system. देखो डक्ट सिस्टम में वो सारी चीजें जो कि यहाँ पे क्या कर रही है उसको मेंटेन या हार्मोन्स को बाहर निकलवाने में, या जो जो भी आपके जो हार्मोन्स की प्रिपरेशन है या फिर जो स्पर्म्स की फॉर्मेशन है उसको बाहर लेके जाना है from the urethra. So ideally duct system क्या इंक्लूड करता है, सबसे पहले रेटे टेस्टीज है ना, रेटे टेस्टीज, ठीक है, rete testis. Second epididymis, epididymis, epididymis is exactly the part जहां पे स्पर्म्स को स्टोर किया जा रहा है, रखा जा रहा है, ठीक है। स्पर्म्स की स्टोरेज कहाँ पे होती है, epididymis. Then vasa efferentia, vasa efferentia and vasa deferens, याद रखिएगा ये हम कभी-कभी किडनी के साथ कंफ्यूज कर लेते हैं जब वासा रेक्टा वगैरह पढ़ा जाता है। यहाँ पे याद रखिए वासा एफरेंशिया और vasa deferens, these are defined as the duct system, right. उसके अलावा यूरेथ्रा भी याद रखिए, the passage from where the sperms go out of the male body, है ना, वो रास्ता जहां से स्पर्म्स जो है वो मेल बॉडी से बाहर जाते हैं। So duct system is ideally rete testis, epididymis, vasa efferentia, vas deferens और यूरेथ्रा। अभी इन तीनों, इन सारे पांच के पांच का जो एग्जैक्टली लोकेशन है वो यहाँ पे हम देख लेते हैं। देखिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता दूं, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से आपको शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं, जैसे एपिडिडाइमस का फंक्शन क्या है, या तीन एक्सेसरी ग्लैंड्स जो है ना उनका नाम बता दीजिए, राइट, उनका फंक्शन बता दीजिए। जैसे एक्सेसरी ग्लैंड कौन से हैं, एक पहला लिख देते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड, दूसरा वल्वो यूरेथ्रल, वल्वो यूरेथ्रल, इसको काउपर्स ग्लैंड के नाम से भी जाना जाता है। Bulbo urethral is also known as Cowper's. And third हो गया सेमाइनल वेसिकल, सेमाइनल वेसिकल। तीन यहाँ पे हमारे पास ग्लैंड्स है जो कि हार्मोन सिक्रीट करेंगे। तो यहाँ वाले पार्ट से स्पर्म्स रिलीज हो रहे हैं और ये स्पर्म्स जब एक्सेसरी ग्लैंड से रिलीज हुआ हार्मोन से मिल जाता है तब वो सीमन कहलाता है। क्या कहलाता है? Semen. The sperms plus the hormones जो रिलीज हो रहे हैं, ये जो आपके प्रोस्टेट, वल्वो यूरेथ्रल और सेमाइनल वेसिकल जो ग्लैंड्स है जो रिलीज करते हैं लिक्विड पार्ट जो कि न्यूट्रिशियस होता है और स्पर्म्स को मूवमेंट करने में मदद करता है, तो एक्सेसरी ग्लैंड्स आपके इंक्लूड किए जाते हैं। जैसे मैं बोल रही थी, मैं दोबारा रिपीट करती हूँ, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पूरा हो सकता है थ्री, फोर या फाइव मार्क्स के लिए नहीं आए, उसमें छोटे छोटे पॉइंट्स को एक्सप्लेन करने के लिए आपका लिख दिया जाता है, राइट। लेकिन फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम आपसे डिटेल में पूछा जाता है। सो नोट दिस पॉइंट, थ्री, फोर और फाइव मार्क्स के लिए आपको फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम ज्यादा पूछा जाता है rather than the male. External genital organ जो है, this is the part from where the sperms move out of the body, जिसको आप पेनिस करके यहाँ पे डिफाइन करते हो। सो, अगर मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को मुझे चार सेगमेंट्स में डिफाइन करना होगा तो आप pair of testes which is two in number, scrotum की लेयर से जो है वो कवर रहती है यहाँ पे, इंटायरली स्क्रोटम की लेयर जो है उससे कवर रहती है, पाउच जिसे बोलते हैं। Two to two point five degree Celsius temperature को लो करना है। डक्ट सिस्टम में rete testis, epididymis, vasa efferentia, vasa deferens and urethra. Accessory glands में प्रोस्टेट, वल्बो यूरेथ्रल, सेमाइनल वेसिकल और एक्सटर्नल जेनाइटल ऑर्गन में the penis. The testes cover with the scrotum two to two point five lower. आपका जो टेस्टीज का आप साइज भी याद रख लीजिए, टेस्टीज जो है वो ओवल होती है शेप में, लेंथ होती है, length is four, length is four to five centimetres, width जो है वो आपकी टू टू थ्री सेंटीमीटर्स यहाँ पे लिखा जाता है। और इस टेस्टीज के अंदर में क्रॉस सेक्शन अगर किया जाएगा तो लोब्स होता है। This is the male reproductive system ideally. यहाँ पे आप यहाँ से शुरू करिए, दिस इज यूरेटर। यहाँ पे पहला जो प्रोस्टेट, पहला जो ग्लैंड है वो सेमाइनल वेसिकल बोला जाता है। दूसरा ग्लैंड जो है वो आप यहाँ पे प्रोस्टेट ग्लैंड करके बोलते हो, और तीसरा जो है वो वल्वो यूरेथ्रल। तो एस पी बी करके याद रखिएगा, सीक्वेंस लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। स्पर्म की फॉर्मेशन यहाँ से इस पॉइंट से ध्यान दीजिए, स्पर्म की फॉर्मेशन टेस्टीज में होती है, टेस्टीज स्क्रोटम से कवर होते हैं, टेम्परेचर को लो करते हैं यहाँ पे, ठीक है। फिर यहाँ पे मूव करते हैं, टेस्टीज जो है वो यहाँ पे एपिडिडाइमस एक स्ट्रक्चर होता है जो डिटेल में आपको नजर आएगा। यहाँ से स्टोर्ड जो स्पर्म्स हैं वो मूव करते हैं, मूव करते हुए they move towards the vasa deferens. कहाँ पे मूव करते हैं? वासा डेफरेंस। जब वेसेक्टोमी की जाती है मेल्स में तो इसी वासा डेफरेंस को काट करके टाई कर दिया जाता है। वासा डेफरेंस, यहाँ से वासा डेफरेंस से होता हुआ द जो यूरिनरी ब्लैडर है उसका भी सेम पैसेज होता है। यहाँ पे देखो स्पर्म्स को इजैक्यूलेट करने का पैसेज ये है, जहाँ पे सबसे पहले सेमिनल वेसिकल से जो फ्लूइड निकल रहा है वो स्पर्म्स में मिक्स होगा, फिर ये आगे की तरफ जाएगा, आगे जाने के बाद यूरिनरी, यूरिनरी ब्लैडर और स्पर्म को इजैक्यूलेट करने का एक ही पॉइंट होता है या कॉमन पॉइंट होता है इन द मेल्स। मेल्स में स्पर्म का इजैक्यूलेशन और यूरिन का इजैक्यूलेशन, यूरिन की, यूरिन जो बाहर आता है बॉडी से वो एक ही पैसेज से आता है। Howsoever they meet at the junction, जहाँ पे यूरिनरी ब्लैडर से भी जो, uh, जो जितना भी यूरिन पैसेज हो रहा है ये आके यहाँ पे कॉमन मिल जाते हैं, जिसको आप इजैक्यूलेट, इजैक्यूलेटरी डक्ट जो होती है वो आके मिलती है यूरिनरी ब्लैडर में। लेटर इसमें प्रोस्टेट ग्लैंड जो है वो भी अपना फ्लूइड जो है वो मिक्स करते हैं। तीसरे पॉइंट पे बल्बो यूरेथ्रल हो गया, which, which actually release some fluid जो यहाँ पे स्पर्म्स को आके मिल जाते हैं, and then it moves to the urethra. Urethra के through it moves out of the body. जो बाहर की स्किन होती है उसको हम फोर स्किन बोलते हैं, and this whole part, the front वाला पार्ट जो है उसको पेनिस बोला जाता है, ग्लांस पेनिस बोला जाता है, जबकि the whole outer segment is known as penis, right. इतना पॉइंट याद रखिए। आपसे ग्लैंड्स के बारे में यहाँ से बहुत रिलेटेडली uh, नहीं पूछते हैं चीजें, लेकिन आपको जैसे स्क्रोटम के ऊपर एक नंबर का क्वेश्चन आ जाता है, है ना, आपको टेस्टीज uh, को एक्सप्लेन करना होगा तो आपको साइज जो है वो एक्सप्लेन करना पड़ेगा, और ज्यादातर आपसे ये वाला डायग्राम जो है वो पूछा जाता है, ठीक है। वी टॉक अबाउट, इस डायग्राम को आप ध्यान से देखिए, अगर टेस्टीज का क्रॉस सेक्शन किया जाएगा तो यहाँ पे ऐसे लोब्स नजर आते हैं जिनको टेस्टिकुलर लोब्स के नाम से जाना जाता है, और ऊपर की तरफ जो है वो आपका एपिडिडाइमस हो गया, यहाँ पे रेटे टेस्टीज हैं। तो जितने भी टेस्टिकुलर लोब्स हैं वो स्पर्म्स की फॉर्मेशन करते हैं। रेटे टेस्टीज के थ्रू जो है ये वासा एफरेंशिया जो है, रेटे टेस्टीज जैसे ये वाला सेगमेंट आपका रेटे टेस्टीज है, ठीक है, यहाँ से वासा एफरेंशिया कनेक्टेड है, सारे स्पर्म्स जो हैं वो एपिडिडाइमस वाले पार्ट में कलेक्ट हो जाते हैं। याद रखिएगा ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स भी करके याद रख लेते हैं यहाँ पे, जैसे आप पढ़ते हो ना वैसे इसको याद रखो, टेस्टी टेस्टी टेस्टिकुलर लोब्स। तो सीक्वेंस स्पर्म के फॉर्मेशन का क्या रहेगा, एक बार अगर हम स्पर्म्स के फॉर्मेशन के सीक्वेंस की बात करें तो आप याद रखो, देखो सबसे पहले टेस्टिकुलर लोब्स हैं, ठीक है, टेस्टिकुलर लोब्स, टेस्टिकुलर टेस्टिकुलर लोब्स का अगर सेक्शन देखा जाएगा, जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स का जो सेक्शन है उसको अगर देखा जाएगा तो वो कुछ ऐसे नजर आता है। टेस्टिस, टेस्टिकुलर लोब्स के अंदर आपके पास सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं, जिसका क्रॉस सेक्शन आपको अभी स्क्रीन पे नजर आ रहा है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स स्पर्म्स की फॉर्मेशन करते हैं, जिसके लिए दो चीजें इनकी हेल्प कर रही हैं। कौन हेल्प कर रहा है? एक लीडिग सेल्स जो है वो हेल्प करते हैं और दूसरा सर्टोली सेल्स जो है वो हेल्प करते हैं। कौन हेल्प कर रहा है? लीडिग सेल्स और सर्टोली सेल्स जो है ना वो इनकी मदद कर रहे हैं। सर्टोली सेल्स जो है वो क्या करते हैं, ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, यानी कि डेवलपिंग एम्ब्रियो को आपको न्यूट्रिशन भी तो देना है ना, उसकी प्रोवाइड उसको कौन देख रहा है, उसको ये सर्टोली सेल्स देखते हैं। जबकि लीडिग सेल्स जो है ना वो टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से स्पर्म्स की फॉर्मेशन हो रही है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो गया, स्पर्म्स जो है बढ़िया से बन गए। लेटर ऑन ये कहाँ से निकलेंगे, स्पर्म्स उसके बाद रेटे टेस्टिस से बाहर आते हैं। रेटे टेस्टिस से होते हुए vasa efferentia, please note this particular part, ये आपको रिवाइज करने में मदद करेगा। वासा एफरेंशिया, वासा एफरेंशिया से होते हुए ये एपिडिडाइमस वाले सेक्शन में आ गए, एपिडिडाइमस, एपिडिडाइमस वाले सेक्शन में, जहां से होते हुए वासा डेफरेंस में आएंगे, वासा डेफरेंस में गए, यहां से होते हुए इजैक्यूलेटरी डक्ट के थ्रू इजैक्यूलेटरी डक्ट में आए, इजैक्यूलेटरी डक्ट, इजैक्यूलेटरी डक्ट जो है वो अब ओपन हो जाएगी किसमें, यूरेथ्रा में, ठीक है। और यूरेथ्रा जो है वो सीधा निकलता है बॉडी से बाहर। तो testis, testicular lobe, seminiferous tubule, sperm formation, जो लीडिग और सर्टोली, इसको मैं बता दे रही हूँ अभी यहाँ पे लीडिग सेल और सर्टोली सेल से किया जा रहा है। Vasa efferentia, epididymis, vasa deferens और इजैक्यूलेटरी डक्ट करके यहाँ पे याद रखेंगे। इतना पार्ट क्लियर है, वेल एंड गुड, कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पे, इतना चीजें समझ आ गया आपको। मैं हार्मोन्स वाला पार्ट जो है वो बता दे रही हूँ। देखिए हार्मोन्स कैसे काम करते हैं इस पूरे सेगमेंट में। जब भी हम मैच्योर होने लगते हैं ना, तो सबसे पहले हमारा बॉडी के अंदर, हमारे ब्रेन के अंदर एक हाइपोथैलेमस नाम का ना आपका ग्लैंड रखा हुआ है, हाइपोथैलेमस ग्लैंड, जो कि ब्रेन का पार्ट भी होता है। इंस्टेड ये मैक्सिमम हम बोलते हैं, ये हमारे फोर ब्रेन का पार्ट कहा जाता है। किसका पार्ट कहा जाता है? अग्र मस्तिष्क, यानी कि फोर ब्रेन का हिस्सा ये कहा जाता है। Hypothalamus after a certain time, जैसे कि प्यूबर्टी की एज आती है, जैसे ही लगता है कि भाई आजो चलो अभी बच्चे जो है ना वो जवान होने लगे, प्यूबर्टी की एज आ गई है, it releases gonadotropin releasing hormone. Note this, एक नंबर के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है, गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। जैसे ही गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन रिलीज होगा ना, ये क्या करेगा, ये एक्टिवेट कर देता है एंटीरियर पिट्यूटरी को। Write this, this is very important, दो नंबर तीन नंबर के लिए चीज आ सकती है। पिट्यूटरी, एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड जो है ना उसको एक्टिव एक्टिवेट कर देता है। तो hypothalamus activates the anterior pituitary. Anterior pituitary को जैसे ही गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन आता है, it actually do what, it actually releases LH और एफएसएच। एफएसएच क्या होता है? Follicle stimulating hormone, follicle stimulating hormone. LH होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। इसकी फुल फॉर्म, एक्सप्लेनेशन, ये पूरा चार्ट जो मैं बना रही हूँ आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। एलएच जो है वो आप एल से लर्न कर लो, L is doing what, Leydig cell, ठीक है। एल क्या कर रहा है, ये लीडिग सेल्स को डेवलप करने में मेल्स में मदद कर रहा है। और जो एफएसएच, एस से लर्न कर लो, यहाँ पे ये एस है, ये क्या कर रहा है, ये सर्टोली सेल्स जो होते हैं ना उनको मदद कर रहा है। किसको? सर्टोली सेल्स को, ठीक है। अब लीडिग सेल्स इन टर्न क्या करेंगे, ये टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस करेंगे। टेस्ट, टेस्टोस्टेरोन मेल्स का सबसे इंपॉर्टेंट हार्मोन कौन सा है? टेस्टोस्टेरोन। टेस्टीज में रिलीज किया जाता है ये सारा, इसीलिए इसको टेस्टोस्टेरोन के नाम से जानते हैं। और टेस्टोस्टेरोन ही वो हार्मोन है जो सेकेंडरी और प्राइमरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स और ऑर्गन्स के लिए इंपॉर्टेंट होता है। इफ अ मेल, एक लड़का, अगर लड़की की थोड़ी सी आवाज मिक्स हो जाए ना उसमें, मतलब ये हो कि उसका मैनली वॉइस नहीं है या सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स बहुत अच्छे से डेवलप नहीं हो रहे, दाढ़ी आई नहीं रही है, मूछें आई नहीं रही है, तो मतलब टेस्टोस्टेरोन का लोचा है, ठीक है, हार्मोनल लोचा एक्चुअली। और ये टेस्टोस्टेरोन स्पर्मेटोजेनेसिस यानी कि स्पर्म की फॉर्मेशन करवाने में मदद करता है। ऑल्दो जो सर्टोली सेल्स है वो क्या कर रहा है यहाँ पे, ये नरिशमेंट या एक्स्ट्रा जो फैक्टर्स होते हैं उनको प्रोवाइड करता है टू दी स्पर्मेटोजेनेसिस, यानी कि जो, जो स्पर्मोटे-, स्पर्मेटोजेनेसिस हो रही है ना उसको प्रमोट करना, उसको स्टिमुलेट करना, ये काम जो है वो किसका है, वो है सर्टोली सेल्स का, वो नरिशमेंट दे रहे हैं। ये जब इसको ऐसे कट किया ना, जब हमने टेस्टिस, टेस्टिक्यूलर लोब्स को कट किया, ऐसे एलएस किया, तब हमको यहाँ पे ये सेगमेंट नजर आ रहा है। ये आपके जो है ना एक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, मतलब this is a single section of seminiferous tubule. आपको जो पिंक कलर की लाइनिंग यहाँ पे नजर आ रही है ना, ये पूरी पिंक कलर की लाइनिंग में जो सेल्स है they are Sertoli cells, right. या फिर आप ये कह लीजिए कि ये, अ, जैसे ये इंटरस्टिशियल सेल्स है, सर्टोली नहीं बोलेंगे, सर्टोली नहीं बोलेंगे, जो आपके पिंक कलर के सेल्स है ना they are interstitial cells, interstitial Sertoli cells कह लीजिए, या फिर जो, अ, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है उसके बीच में ऐसे जो फिल्ड सेल है इंटरस्टिशियल। यहाँ पे आपको सबसे लास्ट पिंक कलर के साथ चिपकी हुई जो लेयर नजर आ रही है ना, इस लेयर को आप स्पर्मेटोगोनिया बोलते हो, नाम याद रखिएगा, आगे अभी इसको यूज करना है। इस लेयर को, जो पहली लेयर है ये वाली, इसको स्पर्मेटोगोनिया बोला जाता है, ठीक है। स्पर्मेटोगोनिया क्या कर रहा है कि ये स्पर्मेटोजोआ फॉर्मेशन कर रहा है और यही स्पर्मेटोजोआ जो है वो स्पर्म्स बन के बाहर निकल जाते हैं। लेकिन इससे इस तक आने के लिए एक प्रोसेस होता है जिसको स्पर्मेटोजेनेसिस के नाम से जानते हैं। तो पहले एक बार स्पर्मेटोजेनेसिस ही कर लेते हैं, then will move towards the female organ system. मतलब मुझे कंपैरेटिवली वो चीज ना थोड़ी सी ज्यादा आ, सही लगती है, या फिर पहले सेक्स ऑर्गन्स ही कर लेते हैं। मतलब सीक्वेंस हमारे NCERT के हिसाब से जाएंगे तो वही है, तो NCERT के हिसाब से ही करना पड़ेगा भाई लोग। आप बताओ मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम समझ आ गया? कहीं पे कोई दिक्कत है तो बता दीजिएगा। एक्सेसरी ग्लैंड्स, मेन टेस्टीज है ना, डक्ट्स हो गए, और लास्ट हो गया आपका एक्सटर्नल जेनाइटल ऑर्गन्स। चार चीजें इन्वॉल्व हैं। बहुत ही सिंपल, मुझे लगता है आपको समझ आ गया होगा। बहुत ही सिंपल भाषा और बहुत मिनिमम वर्ड्स यूज करके मैंने पढ़ाने की कोशिश की है। टेस्टीज हैं, टेस्टीज को स्क्रोटम से कवर कर दिया, हम टेस्टीज का एलएस कर दें, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन कर दें, तो हमको सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स नजर आएंगे जो कि टेस्टी टेस्टिकुलर लॉक्यूल्स के अंदर होते हैं। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स जो हैं वो स्पर्म्स को फॉर्मेशन कर रहे हैं, जैसे नाम से भी लग रहा है सेमिनिफेरस स्पर्म्स, ऐसे करके आप कोरिलेट कर पा रहे होगे वर्ड्स को। ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जब स्पर्म बनाते हैं तो स्पर्म्स रेटे टेस्टीज में आते हैं, रेटे टेस्टिस से वासा एफरेंशिया में जाते हैं, वासा एफरेंशिया से एपिडिडाइमस में जाते हैं। एपिडिडाइमस स्टोरेज हाउस है स्पर्म का। ऑन एन एवरेज एक मेल जो है वो तकरीबन तकरीबन 200 million sperms per day form कर सकता है। दिस इज एन बायोलॉजिकल और डाटा जो प्रोवाइड किया गया, that is on an average 200 million sperms जो है वो uh, जो है वो बॉर्न मतलब बनते हैं, लेकिन 48 आवर्स उनकी जो है वो लाइफ स्पेन रहती है। This will discuss in later part. Female reproductive system की बात करते हैं। Female reproductive system is comparatively more complicated. देखिए याद रखिए कि uterus has to be involve in the female part, right. तो फीमेल वाला पार्ट जो है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है क्योंकि एग फॉर्मेशन वहीं पे है, फर्टिलाइजेशन जो है वो फीमेल बॉडी में ही होना होता है। So if we talk about the female reproductive system, तो यहाँ पे सबसे पहले वही वाला चीज, a pair of ovaries, a pair of ovaries. हम बिल्कुल मेल पार्ट की तरह ही पढ़ेंगे ताकि आप डिफ्रेंशिएट कर पाओ, ठीक है। द फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, पहला part a pair of ovaries, again two in number, ठीक है, टू इन नंबर, ये टू इन नंबर है। कवरिंग के लिए हम कुछ भी नहीं लिखेंगे, कवर हो रहा है, टेम्परेचर की बात नहीं करेंगे यहाँ पे, इधर में टेम्परेचर का कोई भी दिक्कत नहीं है। सेकेंड इज जब हम हार्मोनल ग्लैंड्स की बात करते हैं या डक्ट सिस्टम की पहले बात कर लेते हैं। Duct system is comparatively much expanded than the male part. Duct system, duct system में क्या क्या आता है? ओवरी के बाद आपका सेकेंड, ओवरी के बाद सबसे पहले फेलोपियन ट्यूब जो सीधा ओवरी के साथ कनेक्टेड है, fallopian tube. Fallopian tube again जैसे ओवरीज दो हैं ऐसे ही फेलोपियन ट्यूब जो है वो उनकी संख्या भी दो होती है, याद रखिएगा, this is important. Fallopian tube की संख्या दो होती है और ये फेलोपियन ट्यूब जो है वो आपके चार चीजों से मिलके बनता है। एम्प्यूला इस्तमस करके लर्न कर लीजिए, एम्प्यूला इस्तिमस, इस्त, इस्तमस, एम्पुला इस्तमस, ठीक है। फिर इनफंडिबुलम, इनफंडिबुलम, ठीक है, इनफंडिबुलम, और एक होता है फिम्ब्रिए, फिम्ब्रिए, ठीक है, फिम्ब्रिए। चार चीजें लर्न करनी है, फिम्ब्रिए, इनफंडिबुलम, एम्पुला, इस्तमस। मैं ऐसे लिख देती हूँ, सबसे पहले फिम्ब्रिए होते हैं, फिर इनफंडिबुलम होते हैं, फिर इस्तमस और एम्पुला। दो चार पॉइंट्स पूरे आप लर्न कर लीजिए, तीन और चार। तो पहले ओवरीज, ओवरीज के साथ जुड़ा हुआ डक्ट सिस्टम जिसमें फेलोपियन ट्यूब्स आते हैं, और जब ट्यूबेक्टोमी की जाती है तब इसी फेलोपियन ट्यूब को कट करके टाई किया जाता है। Again two in number, ampulla, isthmus, infundibulum और फिब्रिए। यहां से आगे जाते हैं, डक्ट सिस्टम का ही भाग होता है, जो पार्ट आएगा वो आप बोलोगे यूटरस। क्या बोलना है? Uterus. Uterus is made up of three layers, या यूट्रस की जो लेयर्स होती है वो तीन पार्ट से कवर होती हैं, पेरीमेट्रियम, पेरीमेट्रियम, एंडोमेट्रियम और यूमेट्रियम लिखते हैं ना, पेरीमेट्रियम, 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 यूमेट्रियम और एंडोमेट्रियम, ठीक है, एंडो, पेरी और यूमेट्रियम के नाम से, या बीच वाली लेयर को आपकी बुक्स में शायद मायोमेट्रियम लिखा हुआ है तो मायो लिखो आप, ठीक है, पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम, ये आपके जो है वो डक्ट सिस्टम के लिए इंक्लूडेड यहाँ पे होता है। एक्सटर्नल जेनाइटल में, इसी एक्सटर्नल जेनाइटल में आप लिख लो external genital, external genital, external genital, external genital में लेबिया मेजोरा और labia minora, labia word use करना है, लेबिया मेजोरा और लेबिया माइनोरा। लेबिया माइनोरा और लेबिया मेजोरा जो है वो फोर स्किन के लिए बोला जाता है, जो बाहर की स्किन होती है जो कि कवर करके रख रही है फीमेल सेक्सुअल ऑर्गन को, ठीक है। यहीं पे हाइमन भी होता है। Hymen, hymen is what? Hymen is the point of sexuality, है ना, फीमेल की सेक्सुअलिटी को डिफाइन किया जाता है। हालांकि now this is very irrelevant point to be discuss, लेकिन फिर भी एक बार बात कर ही लेते हैं। हाइमन जो है वो पॉइंट होता है जो कि, या कह लीजिए एक लेयर होती है, एक थिन लेयर होती है जो पहली सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद रप्चर हो जाती है। जब भी female will go for a first sexual first sexual intercourse, this hymen will break. आपने बहुत बार अपने कॉमन भाषा में सुना होगा या अपने फ्रेंड्स को आपस में बात करते हुए या बात फ्रेंड से बात करते हुए ये आपने डिस्कस किया होगा कि हाइमन टूट गया मतलब female is sexually involve earlier as well. ये कई जगह पे एक ट्रेडिशनल पार्ट भी होता है, कल्चर पार्ट भी होता है, मतलब इससे कई लोगों को प्रॉब्लम भी होती है। हालांकि अभी जब we are in moving towards the नेक्स्ट सेंचुरी है ना, तो शायद ये चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। और इंडिया में ये चीज़ें थोड़ी सी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, बाहर की कंट्रीज में इतने इश्यूज इस चीज़ को लेके नहीं होते। क्लाइटोरिस बोलते हैं। अच्छा, सर्विक्स और वजाइना भी आप डक्ट सिस्टम में लिखो, ठीक है। सर्विक्स हुआ, वजाइना हुआ, ये दोनों आपके आ, जो है ये डक्ट सिस्टम में आएँगे। इसको मैं अलग से लिख देती हूँ, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, पहले आप ये समझ लो। ओविडक्ट, अच्छा ओविडक्ट जो है वो ओवरीज को ही, ये pair of oviducts, uterus, cervix, vagina, external genitals, ठीक है। तो ओवरीज जब आप लिखते हो तो वो जहां पे ओवम बन रहा है और ओविडक्ट जो है वो फेलोपियन ट्यूब के लिए ही लिखा जाता है, कंफ्यूज नहीं हो जाना। अगर फेलोपियन ट्यूब को एक्सप्लेन करने को पूछा होगा तो ओविडक्ट भी लिखा रह सकता है, fallopian tube, right. Uterus, cervix, vagina, external genital जो हो गया, जो पेल्विक रीजन में मौजूद होते हैं। उसके अलावा females are one more important part, mammary gland, which actually mammary gland जो है वो प्रेगनेंसी के समय पे हेल्प करता है और बर्थ और चाइल्ड केयर में भी हेल्प करता है, ठीक है। प्रेगनेंसी और बर्थ एंड चाइल्ड केयर में भी यहाँ पे हेल्प कर रहा है। ओवरीज के साथ शुरू करते हैं। ओवरीज की जो लेंथ है वो आपकी टू टू फोर सेंटीमीटर्स लिखी जाती है। लेंथ ही लिखते हैं ओवरीज के लिए, ब्रेथ नहीं लिखते हैं। आप सीधा याद रखिए टू टू फोर सेंटीमीटर। ओवरीज की लेंथ कितना हो गया, टू टू फोर सेंटीमीटर्स। और पेल्विक वॉल और यूट्रस से कनेक्टेड होते हैं, किस चीज से, लिगामेंट से ही कनेक्टेड होते हैं, अदरवाइज वो फ्लोट कर जाएंगे ना इधर उधर। पोजीशन फिक्स करने के लिए लिगामेंट से इसको जो है वो कनेक्ट यहाँ पे किया जाता है। यहाँ पे फीमेल पार्ट एक बार देख लेते हैं। फीमेल पार्ट सबसे पहले ये वाला जो पार्ट है ये रेक्टम पार्ट हो गया, तो ये एनस वाला पार्ट हो गया जहां से फीकल वेस्ट जो है वो एक्सक्रीट किया जाता है। ये यूट्रस वाला पार्ट हो गया, यहां से शुरू करेंगे ऊपर की तरफ। You, female में the uterus has a different opening, ठीक है, female has a different opening of uterus, cervix and vagina. So child ejaculate करना है, बाद में बच्चा जो है वो मदर बॉडी से ही निकलता है, एम्ब्रियो मदर बॉडी से निकलता है, इसीलिए डिफरेंट पॉइंट है। और आगे का जो पॉइंट है वो आपका यूरिनरी ब्लैडर का होता है। तो first is ideally urinary bladder, second is vagina point and third is anus. Male has two openings and the female has three openings. Urinary bladder के बाद प्यूबिक सिम्फाइसिस जो अलग से सपोर्ट करता है जब डेवलपमेंट होता है, प्रेगनेंसी होती है। Urethra, And this particular part is urethra. Uh, clitoris. Clitoris is a common, uh, clitor see, clitoris is a common uh, thing जो कि फीमेल्स में होती है, whether it is a, uh, कोई इनवर्टिब्रेट है या वर्टिब्रेट है, सब में होता है। फीमेल्स हैव द क्लाइटोरिस, जैसे frog also have the clitoris. तो फीमेल्स जो होती हैं उनमें ये इंपॉर्टेंट मेजर पॉइंट होता है क्लाइटोरिस के लिए। लेबिया माइनोरा, लेबियम मेजोरा और वेजाइनल ऑरिफेस। तो ये लेबिया मेजोरा और labia minora, this is the foreskin जो कि वेजाइना के बाहर होती है and it protects the vagina. Basically labia minora और लेबिया मेजोरा का इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि वो प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है।
अब ये पूरा ऑर्गन यहाँ पे, दिस इज ओवरी, दोनों टाइम, दोनों तरफ, दोनों तरफ आपको एक एक ओवरी नजर आ रही है। अगेन टू टू फोर सेंटीमीटर्स या फोर टू फाइव सेंटीमीटर्स भी लिखा रहता है। यहाँ पे आपको फिंगर लाइक एपरेटस नजर आ रहे हैं। ये जो है ना, ये फिंगर लाइक एपरेटस को हम फिम्ब्रिए बोलते हैं। फिंगर फिम्ब्रिए ऐसे करके लर्न कर लो। देखो ये फिम्ब्रिए हो गया, फिम्ब्रिए के बिल्कुल पीछे इनफंडिबुलम है। आपके ncert के डायग्राम में इसको थोड़ा सा पीछे दिखाया है, लेकिन आइडियली ये इतना पीछे नहीं होता। आपका फिम्ब्रिए जो है वो ओवरीज को ऐसे टच कर रहा होता है इस तरीके से, फिंगर्स है। तो जैसे ही ओवरी से एग रिलीज होता है ना, ये जैसे ये ओवरीज है, ठीक है, ये ओवरीज है, ये वाला सेगमेंट ऐसे ओवरी है और ये फिम्ब्री है, इसको पकड़ के रखता है फिंगर लाइक। जैसे एग रिलीज होता है ना, फिम्ब्री एग को ऐसे कैप्चर करता है और अपने अंदर ले जाता है, यानी कि इनफंडिबुलम को दे देता है। तो फिम्ब्रिए के साथ बिल्कुल इनफंडिबुलम है, क्योंकि फिम्ब्रिए एग को कहाँ दे रहा है, इनफंडिबुलम में दे रहा है। लेटर एम्पुला हो गया, एम्पुला के पीछे जो है वो इस्तमस हो गया, ampulla isthmus, ampulla isthmus junction आप याद रख लीजिए कि एक क्वेश्चन आपको वन वन मार्क्स के लिए आ सकता है। फर्टिलाइजेशन इन मेल्स, और sorry fertilization in females occur at which point, fertilization in females occur at which point. जो फीमेल्स होती है ना, उनमें फर्टिलाइजेशन एग्जैक्टली कहाँ पे होता है, तो फीमेल्स में फर्टिलाइजेशन एग्जैक्टली कहाँ पे होता है, एम्पुला इस्थमस जंक्शन। देखिए कह लीजिए कि <coughs> ह्यूमन क्रिएशन है, या कह लीजिए कि ये जो ह्यूमन बॉडी है, इधर it is a god creation, भगवान के बनाई हुई द्वारा ये पूरा सिस्टम है, या फिर कह लीजिए कि ये मशीन कुछ इस तरीके से बनी हुई है कि यहाँ का हर एक पुर्जा अपनी एग्जैक्ट जगह पे रखा हुआ है, कहाँ पे कौन सी एक्टिविटीज होनी है। फीमेल्स का body is more complicated, females के बॉडी में ज्यादा हार्मोनल चेंजेस होते हैं, female suffers from more fluctuation in their body time to time, puberty पे अलग सिचुएशन, उसके बाद uh, बाद में प्रेगनेंसी के टाइम पे या मैच्योरिटी के टाइम पे हार्मोन्स की मूवमेंट जो इधर उधर हो रही है। फीमेल्स का बॉडी इज मैक्सिमम जो कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है वो फीमेल की बॉडी में ज्यादा होता है। प्रेगनेंसी के बाद फर्टिलाइजेशन जो है वो यहीं पे हो रही है, प्रेगनेंसी डेवलप हो रही है, प्रेगनेंसी के बाद के जो चेंजेस हैं एंड इस पूरे ड्यूरेशन में जो भयंकर हार्मोनल चेंजेस होता है वो ह्यूमन में फीमेल बॉडी जो है ना that bears up, right, that particular thing. So we have to remember कि फीमेल की बॉडी का एक एक पार्ट यहाँ पे अच्छे से समझना, सो that exam में ये चीजें आपको दिक्कत नहीं करे, है ना। एम्पुला इस्थमस जंक्शन याद रखिए। फर्टिलाइजेशन अगर ह्यूमंस में कहाँ पे भी होती है वो एम्पुला इस्थमस में होती है। अगर एग जो है वो इनफंडिबुलम में होगा और स्पर्म्स जो है वो एंटर कर रहे हैं तो वो इनफंडिबुलम तक नहीं पहुंच सकते। अगर एम्पुला इस्थमस जंक्शन के बीच में कहीं पे एग होता है ना, then only sperm reaches and fertilize this egg, right. अगर ये इसके पीछे एम्पुला पे होगा तो भी फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता है, और अगर ये इस्थमस को क्रॉस करके एग आगे आ गया है तो भी फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगा।
Exact location for fertilization is ampulla isthmus junction. सिर्फ फर्टिलाइजेशन फीमेल बॉडी में इसी जगह पे हो सकती है और कहीं पे भी नहीं हो सकती। दिस इज द पॉइंट जो आपको याद रखना है। इस्थमस एम्पुला इनफंडिबुलम, तीन पार्ट हो गया यहाँ पे, ये हो गया फिम्ब्री। यहाँ से जो ये सेगमेंट है इसको, ये वाला पार्ट जो है this is called as uterus, uterine cavity कह लीजिए, यूट्रस कह लीजिए। इसी जगह पे एग्जैक्टली जो, अ, एम्ब्रियो है उसको इम्प्लांट किया जाता है, एम्ब्रियो को यहीं पे रखा जाता है। So this is called as implantation part. क्या कहते हैं इसको? इम्प्लांटेशन। यहाँ पे इम्प्लांटेशन हो रही है यूट्राइन कैविटी। ये यूट्राइन कैविटी को हम इधर से शुरू करें तो एंडोमेट्रियम, बीच में मायोमेट्रियम और सबसे बाहर की पेरी। अच्छा, एंडो के लिए याद रखिए एंडोमेट्रियम में बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती है, ठीक है। Endometrium is full of the blood vessels, बहुत सारा ब्लड जो यूट्रस को प्रोवाइड किया जाना है वो एंडोमेट्रियम के द्वारा जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। यूट्राइन फंडस, ऊपर वाला पार्ट जो है वो फंडस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट नीचे अगर आते हैं तो ऊपर सर्विक्स होता है, नीचे वजाइना होता है। Vagina is actually protecting the cervix only, वैसे तो ये कह सकते हैं, लेकिन vagina is actually the entry point of the female, uh, uh, female, uh, sexual, uh, parts, right? अगर यूरेथ्रा या penis will enter into a female, uh, sex organs, this will enter through the vagina और सर्विक्स, यहीं से एंटर करना होता है और स्पर्म जो है वो यहाँ पे इजैक्यूलेट करते हैं, right. Now let's move to the, uh, this particular part, womb. Uterus को अच्छा वूम भी के, वूम के नाम से भी कहते हैं क्योंकि डेवलप हो रहा है वहीं पे। और पेरीमेट्रियम, एंडोमेट्रियम, ये याद रखिएगा, ये टिश्यूज की लेयर होती है, या द वॉल ऑफ यूट्रस, ये, uh, आपकी NCERT में लिखा हुआ है, इस पॉइंट को लर्न कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। यूट्रस की वॉल तीन लेयर्स की बनी होती है। एक्सटर्नल थिन मेम्ब्रेन को पेरीमेट्रियम बोलते हैं, मिडल लेयर को मायोमेट्रियम जो कि स्मूथ होती है, और ग्लैंडुलर वाली जो लेयर होती है उसको एंडो, अंदर एंडो, और उस ग्लैंड्स भी वहीं पे मौजूद होते हैं, ब्लड वेसल्स भी वहीं पे मौजूद होते हैं। और ये जो एंडोमेट्रियम है ना, ये साइक्लिक चेंजेस के लिए जाती है जब फीमेल्स को मेंस्ट्रुअल साइकिल का हो, जो हर म-, प्र-, every month female has to go through a cycle जिसको मेंस्ट्रुअल साइकिल बोलते हैं, तो वो भी जो है ना वो इसी एंडोमेट्रियम लेयर के अंदर चेंजेस होते हैं। जो स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होते हैं ना बॉडी के अंदर, जो कि ड्यूरिंग दी मेंस्ट्रुअल साइकिल और बेबी को डिलीवर करते समय जो कॉन्ट्रैक्शन होते हैं, स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन, वो एंडोमेट्रियम में होते हैं। जब हम बोलते हैं ना कि फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स होना है या फिर बेबी की डिलीवरी होनी है, बेसिकली डिलीवरी वाला जो पॉइंट है, या ऑक्सीटोसिन कह लीजिए, oxytocin is your pregnancy hormone, oxytocin. जब ऑक्सीटोसिन रिलीज हो जाता है ना बॉडी में, तब जो है ना फाइनल डिलीवरी डेट आ जाती है और ऑक्सीटोसिन रिलीज होने पे लेबर पेन शुरू होता है। तो जो ऑक्सीटोसिन होती है ना वो रिलीज होती है एंडोमेट्रियम से। किससे?
एंडोमाइट्रियम और मायोमाइट्रियम, दोनों लेयर करके लर्न कर लीजिए। मायोमाइट्रियम जो मिडल लेयर है वहां से ऑक्सीटोसिन की रिलीज होना शुरू हो जाती है। Now let's talk about gametogenesis. Gametogenesis नाम से पता लग रहा है गैमीट की फॉर्मेशन, जेनेसिस मतलब ओरिजिन होता है, फॉर्मेशन होता है, और गैमीटो वर्ड जो है वो किससे रिलेट हो गया, गैमीट से। तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन टेस्टिस जिसे कहते हैं मेल्स में, ओवरीज जो होती हैं वो फीमेल्स में, दे प्रोड्यूस द गैमीट्स। और आपको क्या याद रखना है कि जो गैमीट्स बनते हैं वो कभी भी डिप्लॉइड नहीं होते, हैप्लॉइड होते हैं। इनका जो बेस होता है वो बाय बर्थ ही शुरू हो जाता है। फीमेल्स में तो बच्चे के पैदा होने से पहले ही बेस शुरू हो जाता है, मेल्स में प्यूबर्टी के टाइम जो है वो शुरू हो जाता है। होना क्या है, जो टेस्टिस टेस्टिकुलर है या सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है या टेस्टिस कह लीजिए, टेस्टिस में स्पर्म का बनना, ओवरीज में ओवम या एग का मैच्योर होना, this is called as gametogenesis. अगर स्पर्म फॉर्म होते हैं तो उसको स्पर्मेटोजेनेसिस कहते हैं मेल्स में। अगर फीमेल्स की बात किया जाए तो फीमेल्स में ऊजेनेसिस के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? ऊजेनेसिस। ऊ का मतलब होता है एग, ठीक है, एग। ऊ वर्ड जो है वो इस्तेमाल किया जाता है एग के लिए। Now let's talk about the male first. यहाँ पे देखिए जो लाइन थी जिसको आप इंटरस्टिशियल सेल्स कह रहे थे, उसी लाइन पे आपके पास स्पर्मेटोगोनिया, पहली लेयर जो है वो स्पर्मेटोगोनिया है, बीच में सर्टोली सेल्स आपको नजर आ रहे हैं। स्पर्मेटोगोनिया के बाद प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनते हैं, प्राइमरी के बाद स्पर्मेटो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनते हैं, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट के बाद स्पर्मेटिड बनते हैं और फिर स्पर्मेटोजोआ। स्पर्मेटोजोआ को ही आप स्पर्म बोलते हो। सीक्वेंस आपको लर्न करना है यहाँ पे, बहुत ही सिंपल है। पहले एक बार मेरे से समझ लो, फिर मैं आपको वो चार्ट भी दिखा रही हूँ। सबसे पहले स्पर्मेटोजेनेसिस में आपके पास कुछ सेल्स होते हैं जो कि इंटरस्टिशियल सेल की लेयर पे रखे होते हैं। You have this interstitial cell, ठीक है, उसकी जो लेयर है उस पे सबसे पहले जो सेल्स है दे आर स्पर्मेटोगोनिया। क्या होता है? स्पर्मेटोगोनिया या स्पर्मेटोगोनियम। ये सेल जो है वो डिवीजन के लिए जाते हैं, ठीक है, जिसमें पहली बार हो रही है फर्स्ट माइटोसिस। फर्स्ट क्या होता है? माइटोसिस होता है, जहां पे नंबर इंक्रीज होना है और कुछ नहीं हो रहा। सेकेंड आता है प्राइमरी माइटो प्राइमरी स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोसाइट लिख लीजिए क्योंकि अब ये सेल बन गया स्पर्मेटोसाइट। तो अगर माइटोसिस हुई है तो सेल्स का नंबर अभी भी टू एन है, यानी कि फोर्टी क्रो, जो क्रोमोसोम है उसका नंबर अभी भी फोर्टी सिक्स है, और प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में टू एन जो है वो फोर्टी सिक्स ही होगा, यानी कि अभी भी छियालीस ही है क्योंकि माइटोसिस हुई है। अब जो है ये मियोसिस के लिए जाएगा, primary spermatocyte goes for meiosis and form secondary secondary spermatocyte. और ये देखो मेल और फीमेल में कॉमन है, बस समझ लो आप इसको। सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट के बाद जो सेल बनते हैं उनको हम बोलते हैं स्पर्मेटिड। क्या बोलते हैं? स्पर्मेटिड। और यहाँ पे है संख्या हैप्लॉइड एन। इसको अब देखो चार्ट से तो आपको समझ आएगा।
राइट, ये वाला चार्ट एक बार ध्यान से देखो। ये आ, ये सब कुछ समझ आ गया, टेस्टीज, एपिडिडाइमस, वासा डेफरेंसा, काटा इसको सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जैसे नजर आएगा। यहाँ पे स्पर्मेटोगोनिया टू एन है, उसके बाद स्पर्मेटोसाइट जो कि पहला केस हो गया, स्पर्मेटोसाइट सेकेंडरी केस हो गया, सेकंड स्पर्मेटोसाइट जो कि मियोसिस हो रही है, फिर स्पर्मेटिड और फिर स्पर्मेटोजोआ। जो स्पर्म का डायग्राम है वो मैं भी एक्सप्लेन कर रही हूँ, जस्ट लुक एट दिस। यहाँ पे समझो आप, प्यूबर्टी में क्या हुआ कि सारे के सारे स्पर्मेटोगोनिया जो है वो माइटोसिस के लिए गए। माइटोसिस में हैप्लॉइड का नंबर हैप्लॉइड ही होता है, ये टू एन ही है, यानी कि यहाँ पे भी 46 क्रोमोसोम है, यहाँ पे भी 46 क्रोमोसोम है। टू एन का मतलब हमेशा 46 ही होगा, याद रखिए। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, अब ये प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जो है वो माइटोस मियोसिस करेगा, माइटोसिस नहीं करेगा। माइटोसिस में हमें नंबर बढ़ाना होता है, मियोसिस में हमें क्रोमोसोम की संख्या को आधा करना होता है। And we need to this. मैंने बताया गैमीट कभी भी डिप्लॉइड नहीं हो सकते, गैमीट हमेशा हैप्लॉइड ही होंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ, primary spermatocyte first meiotic division जो हो रही है that will form the secondary spermatocyte या स्पर्मेटोसाइट्स लिख देते हैं। यहाँ पे फर्स्ट मियोटिक डिवीजन होगी और सेकंड मियोटिक डिवीजन होगी, सबका नंबर हो गया एन। सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइटा में जो सेल्स का नंबर हो गया वो एन हो गया यहाँ पे, ठीक है। स्पर्मेटो स्पर्मेटिड्स जो है उनका नंबर भी एन हो गया। फाइनली बने स्पर्मेटोजोआ, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, स्पर्म्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्पर्म्स। स्पर्म्स मोटाइल होते हैं, दे हैव द टेल. क्या होती है, टेल। जिस टेल के अंदर बहुत सारा माइटोकॉन्ड्रिया होता है। सो, सिर्फ और सिर्फ आपको पांच स्टेप लर्न करने हैं, spermatogonia, primary spermatocyte, secondary spermatocyte, spermatids और स्पर्मेटोजोआ। जहां पे पहले वाला जो आपका चार जो एरो बनने हैं उसमें पहले एरो में माइटोसिस लिखना है, सेकंड में फर्स्ट मियोसिस लिखना है, थर्ड में थर्ड सेकंड मियोसिस लिखना है और फोर्थ जो एरो आएगा उसमें लिखना है डिफरेंशिएशन। लर्न हो गया। पांच पॉइंट्स हैं, चार एरो हैं। पहले से शुरू करोगे स्पर्मेटोगोनियम पहला, इसको चार्ट को एक बार बना ही लेते हैं ताकि अगर इस चार्ट को बना लिया ना तो फिर आपको जो फीमेल वाला पार्ट है ना वो भी दिक्कत नहीं आएगा। देखो सबसे पहले आपको यहाँ पे वन टू थ्री फोर और फाइव लिखने हैं पॉइंट्स, और इन फाइव पॉइंट्स में आपके पास आएंगे चार एरोज, ठीक है। सबसे पहले क्या है, स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोगोनिया प्लॉइडी नंबर है टू एन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे होगी फर्स्ट माइटोसिस जिसे कहते हैं। तो पहले मैं पांचों लिख लेती हूँ। स्पर्मेटोगोनिया के बाद क्या बनता है, primary spermatocyte. And try to write, जो आप आंसर शीट लिखोगे उसमें बिल्कुल ncert की लैंग्वेज लिखना, वरना हम देखो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट ऐसे भी लिख सकते हैं या स्पर्मेटोसाइट लिख के रोमन लेटर्स में वन लिख सकते हैं, पर नहीं, आप ncert की लैंग्वेज यूज करना, ठीक है। नहीं तो जो टीचर्स होते हैं ना वो थोड़े से गुस्सा जाते हैं, वो टीचर्स जो है वो काफी पुराने टाइम के हैं, मतलब दे प्रोबेबली जो आपकी आंसर शीट चेक करते हैं वो फिफ्टी सिक्सटी ईयर्स के टीचर्स होते हैं, तो उनके टाइम पे तो उन्होंने बिल्कुल ncert रटी और ऐसी ही रटी है, तो आप कहीं पे भी ना कुछ वो स्मार्टनेस नहीं दिखाना अपनी, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। Spermatogonia, primary spermatocyte, secondary spermatocyte, फिर स्पर्मेटिड्स, क्या लिखना है पहले? मैटिड्स, और लास्ट में लिखना है स्पर्मेटोजोआ। जोआ वर्ड लास्ट में आना चाहिए, याद रखिए। जोआ, जोआ, जू जाते हो तो एनिमल्स घूमते हुए नजर आते हैं ना, या हम जू में जाते घूमते एनिमल्स को देखते हैं, वैसे लर्न करो। जोआ शुड बी लास्ट, पढ़ लिख लेंगे तभी तो जू जाएंगे, नहीं तो घर वाले जाने नहीं देंगे। Zoa is last, zoa is जो स्पर्म के साथ जो टेल अटैच होती है ना, या टेल जो है ना वो आपके जोआ को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। अब यहाँ पे कॉलम्स में क्या भरना है, सबसे पहले भरना है माइटोसिस, माइटोसिस, ठीक है। टू एन जो है वो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट भी टू एन ही होता है। अब होगा फर्स्ट मियोसिस, क्या होगा? फर्स्ट मियोसिस। अब होगा सेकेंड मियोसिस, ठीक है। फर्स्ट मियोसिस के बाद ही ये एन हो गए और सेकंड मियोसिस के बाद एन ही रहेंगे। स्पर्मेटिड के बाद जब स्पर्मेटोजोआ लिखोगे तो डिफरेंशिएशन लिखो, क्या लिखोगे? डिफरेंशिएशन। अब स्पर्म्स एग्जैक्टली बन रहे हैं, स्पर्मेटोजोआ जो होंगे वो भी होंगे एन। बताओ, इतनी सी चीज है, साथ में डायग्राम जो है वो बनाने। अच्छा ये हो कब रहा है? स्पर्मेटोगोनिया प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट के लिए कब जा रहे हैं? जब भाई छोकरा जवान हो गया है ना, यानी कि प्यूबर्टी की एज आ गई। अब वो प्यूबर्टी की एज आपकी घटती बढ़ती रहती है अकॉर्डिंग टू द एनवायरनमेंट। पहले बच्चे जो हैं वो सोलह साल के जब वो जाते थे, पंद्रह सोलह साल के, तब मैच्योर होते थे, तब स्पर्म की फॉर्मेशन होती थी, है ना, सोलह पंद्रह साल में। लेकिन अभी क्या होता है, बिकॉज ऑफ दिस पॉल्यूशन या एनवायरनमेंट, या कह लीजिए कि हम लोग जो है वो माइंड से इतना डेवलप हो गया, वी नो एवरीथिंग, तो हमारे हार्मोन्स जल्दी प्रोड्यूस हो जाते हैं क्योंकि हमारा ब्रेन मच एक्टिव, या आगे की जितनी भी जनरेशन है उनके ब्रेन वैसे भी शार्प ही है ना, तेज ही है ना पहले से। तो यहाँ पे प्यूबर्टी के टाइम पे ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन का जो भी एज होगा वहां पे हार्मोन्स रिलीज होंगे, एलएच और एफएसएच, और स्पर्म्स को फॉर्मेशन करना शुरू कर देंगे। स्पर्म की फॉर्मेशन होगी है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स बनता है। ये सारा कुछ प्रोसेस प्यूबर्टी के बाद हो रहा है, हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी की मदद से हो रहा है। टेस्टोस्टेरोन और एंड्रोजन दो हार्मोन्स मेल्स में रिलीज होते हैं, टेस्टोस्टेरोन और एंड्रोजन दो मेल्स याद रखिएगा, ये दो मेल्स जो है वो रिलीज होते हैं मेल्स में, और यही मेल्स, यही दो हार्मोन्स जो है वो हेल्प करा रहे हैं मेल सेकेंडरी सेक्सुअल और प्राइमरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स और ऑर्गन्स डेवलप कराने में। Now a male produces 200 sperms daily, but daily तो सेक्सुअल एक्टिविटीज हो रही है ना, विकी डोनर नहीं है तो हम स्पर्म्स को डोनेट करें ऐसा भी नहीं हो रहा है। So ideally what we are doing, हम लोग जो हैं मतलब मेल्स में क्या हो रहा है कि डेली स्पर्म्स जो है वो प्रोड्यूस होते हैं और खत्म हो जाते हैं। स्पर्म्स की वायबिलिटी 48 आवर्स की है, ठीक है।
नाउ अगर हम बात करें किसी स्पर्म्स की तो ये हेड वाला पार्ट है, ठीक है। और स्पर्म को आप तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हो, हेड, फिर सेकंड है नेक और फिर है tail. Head, neck and tail, ठीक है। याद रखिए नेक वाले पार्ट में माइटोकॉन्ड्रिया होता है बहुत सारा, जो कि स्विमिंग करने में मदद करता है। स्पर्म्स के डायग्राम को दो मार्क्स में आपको बनाने को देके आपको पूछा जा सकता है, टू मार्क्स के लिए ये डायग्राम आ सकता है, ठीक है। यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के साथ करना होता है। ये वाला पार्ट जो है वो हेड हो गया, हेड में यहाँ पे न्यूक्लियस होता है, ठीक है। न्यूक्लियस, इस जगह पे आपके पास एक न्यूक्लियस होगा, जिस न्यूक्लियस में या तो एक्स क्रोमोसोम होगा या वाई क्रोमोसोम होगा, क्योंकि ये डिवाइड हो गए ना, गैमीट्स डिवाइड हो गए, गैमीट्स जो है वो क्रोमोसोम्स के साथ डिवाइड हो जाते हैं, एक्स और वाई। फीमेल्स में सारे एक्स में एक्स होगा, क्योंकि फीमेल्स का जो ट्वेंटी थर्ड क्रोमोसोम है वो एक्स एक्स है, तो गैमीट्स अगर बनेंगे भी तो एक्स और एक्स बनेंगे, है ना, मतलब सारे एक्स बनेंगे। लेकिन मेल्स में जो ट्वेंटी थर्ड क्रोमोसोम होता है वो एक्स वाई होता है, जिसमें एक गैमीट एक्स बनेगा या फिफ्टी, या कह सकते हैं कि fifty percent of the sperms will form the X and fifty percent of the sperms will form the Y containing sperms, या fifty percent of the sperm will have the nucleus जिसमें वाई क्रोमोसोम होगा। टॉप पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और ये एक्रोसोम, एक्रोसोम जो है वो एग को फर्टिलाइज करने के लिए इंपॉर्टेंट होता है, या एग की जो जोना कोरोना रेडिएटा और जोना पेल्यूसिडा जो लेयर होती है उसको रप्चर करने में ये क्रोमो एक्रोसोम, एक्रोसोम मदद करता है। एक्रोसोम में स्पेशल केमिकल हार्मोन होता है जो एक तो क्रोमोसोम इस स्पर्म को बिल्कुल एग की तरफ ले जाने में मदद करता है कि किस तरफ एग है पहचानना है। आप ये समझ लो एक्रोसोम जो है वो जीपीएस सिस्टम है, ठीक है, और ये स्पाई की तरह काम करता है। जैसे ही देखता है स्पर्म्स, जो स्पर्म्स की मूवमेंट है वो ऐसे जा रहा है कि एग कहाँ पे है, दोनों तरफ किस ओवरी से एग रिलीज हुआ है, ये उसको जाके टारगेट करेगा एंड then उसको फर्टिलाइज करेगा। फर्टिलाइज करते समय यही एक्रोसोम जो है वो रप्चर होता है और कुछ केमिकल रिलीज होता है जिससे एग जो होता है उसकी जो वॉल होती है जोना पेल्यूसिडा और कैरोना रेडिएटा वो टूट जाते हैं, राइट। ये सब समझ आ गया। टेल मूवमेंट के लिए है, माइटोकॉन्ड्रिया एनर्जी के लिए है, आ, जो हेड है उसमें न्यूक्लियस है जो कि फर्टिलाइज करेगा एक्स या फिर वाई क्रोमोसोम में से एक चीज रखी होगी। एक्रोसोम जो है वो एग को फर्टिलाइज करता है और उसके जैसा केमिकल जो है वो प्रोड्यूस करता है, ठीक है। Now let's talk about oogenesis. अगर हम ऊजेनेसिस की बात करते हैं तो सेम कॉन्सेप्ट है, कुछ भी आपको यहाँ पे डिफरेंशिएट नहीं करना। ऊजेनेसिस के लिए आप याद रख लो प्राइमरी फॉलिकल्स में से ये जनरेट होता है यहाँ पे, या जो एग जनरेट होते हैं वो भी बिल्कुल इसी तरीके से होते हैं। ऊगोनिया, सबसे पहले ऊगोनिया आता है। ऊगोनिया जो है वो बहुत सारे प्राइमरी ऊसाइट बनाता है। क्या बनाता है? प्राइमरी ऊसाइट, ठीक है, प्राइमरी ऊसाइट। ये प्राइमरी ऊसाइट जो है वो डेवलप होते हैं आपके सेकेंडरी ऊसाइट्स के अंदर, ठीक है, प्राइमरी प्राइमरी फॉलिकल्स कह लीजिए। अच्छा, इसमें एक चीज जो आपको लर्न करनी है वो याद रखनी है, आप फीमेल when born, female के पैदा होने से पहले ही उसके दोनों ओवरीज में कम से कम साठ से अस्सी हजार ऑलरेडी ओवम प्रेजेंट होते हैं, बस उन्हें मैच्योर होना है, ठीक है। When a female is born, तो उस पैदा होते के समय sixty to eighty thousand oogonia already present है। जैसी फीमेल प्रेग्नेंट, ये फीमेल प्यूबर्टी के लिए जाते हैं तब ये मैच्योर होना शुरू हो जाते हैं, और जब प्रेग्नेंट के लिए जाते हैं, प्रेगनेंसी होती है, तो कोई एग, एक एग जो है वो मैच्योर होगा। Now this cycle goes as, सबसे पहले फीटल लाइफ की बात करें, फीटल लाइफ जब बच्चा अभी वूम में है, अभी बाहर भी नहीं आया है, तो जो ऊगो, देखो लड़कों से तेज होती हैं लड़कियां, और ये हर मामले में होती हैं, सिर्फ एक मामले में नहीं, हर मामले में। यहाँ पे देखो जब फीमेल जो ऊगोनिया प्राइमरी ऊसाइट में मेल में प्यूबर्टी के बाद डेवलप होते हैं, ये यहाँ पे पैदा होने से पहले ही डेवलप हो रहा है, ठीक है। ऊगोनिया जो है वो माइटोसिस कर रहा है, प्राइमरी ऊसाइट बना रहा है, ठीक है, और ये प्राइमरी ऊसाइट उसके पैदा होने से पहले हो चुके हैं। When the female is born, जब बर्थ होता है तो ऑलरेडी एक ओवरी के अंदर forty to sixty thousand, forty thousand to sixty thousand जो uh, जो प्राइमरी ऊसाइट हैं वो ऑलरेडी रखे हुए होते हैं। जब बर्थ हो जाता है प्यूबर्टी से पहले, जो मियोसिस हो रहा है वो भी प्यूबर्टी से पहले हो जाता है। प्यूबर्टी से पहले यानी कि जब ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन की जो एज होती है उससे पहले फर्स्ट मियोटिक डिवीजन जो है वो कंप्लीट हो जाती है। फिर सेकेंडरी ऊसाइट आते हैं जिसमें सेकेंड मियोसिस जो है वो यहाँ पे कंप्लीट होती है और वो लास्ट जो बनाता है वो ओवम बनाता है। याद ये रखना है कि हर बार जब एक एक प्राइमरी ऊसाइट जब सेकेंडरी ऊसाइट बना रहा है तो खाली एक ही बनेगा सेकेंडरी ऊसाइट, दूसरा वाला जो है वो पोलर बॉडी होता है। तो फर्स्ट पोलर बॉडी, और जब ये भी दो पोलर बॉडी डिवाइड नहीं करती, अगर डिवाइड करेगी तो ये अपने जैसी ही पोलर बॉडी बनाएगी छोटी छोटी, जिनका जो एग नहीं कहलाती हैं। तो यहाँ पे primary oocyte will convert into the secondary oocyte, दूसरा पोलर बॉडी है, जबकि मेल्स में ही नहीं हो रहा। मेल्स में क्या होता है, one egg will one spermatogonia will form two, two will form again two यहाँ पे है ना, टू ईच। तो ये हो गया स्पर्मेटोगोनिया, ये प्राइमरी, ये सेकेंडरी। अब सेकेंडरी से जो स्पर्मेटिड जो बनेंगे वो बस ऐसे मैच्योर होते हैं और स्पर्मेटोजोआ जो है ना वो बन जाता है यहाँ पे, है ना।
अगर हम एक को ही यहाँ पे बढ़ा लें तो each and every spermatid is converting into the spermatozoa, या each and every primary spermatocyte is converting into the sperm. लेकिन फीमेल में ऐसा नहीं होता, फीमेल में कंपटीशन बहुत है, ठीक है। जैसे लड़कों को एक दूसरे से ज्यादा कुछ कंपटीशन नहीं होता, चिढ़ते नहीं ना, या भाई तू मेरी शर्ट पहन ले, आज गाड़ी तेरा भाई चलाएगा, कोई बात नहीं तू चला ले, क्या हो गया, एक्सीडेंट हो भी गया कोई दिक्कत नहीं। लड़कियों को बड़ा जेलस है, लड़कियों को तो भाई इसने रेड कलर पहना है तो मुझे भी कल रेड ही कलर पहनना है, है ना। लड़कियों में जेलसी होती है, लड़कियों में जेलसी शुरू से ही है। ये देखो ये बाई नेचर है, यहाँ पे कोई लड़कों में कोई डिफरेंशिएशन नहीं है, सारे स्पर्मेटिड जो है ना वो स्पर्मेटोजोआ बनेंगे। यहाँ पे देखो, यहाँ पे प्राइमरी oocyte जो है वो जब डिवाइड करता है तो दो सेकेंडरी oocyte बनने चाहिए, नहीं बनते। पहला बनता है पोलर और एक बनता है सेकेंडरी। सेकेंडरी oocyte जब डिवाइड करता है तो एक बनता है ओवम और दूसरा बनता है सेकेंडरी पोलर बॉडी। क्या बनता है? Second polar body. और अगर फर्स्ट वाला भी डिवाइड किया है तो आपके पास टोटल क्या होगा कि after the completion of one primary spermatocyte division जो मेल होते हैं उनमें चार स्पर्म्स बन जाते हैं, एक से एक से चार, टोटल से सोलह बनते हैं, एक से चार। लेकिन फीमेल बॉडी में तीन जो है वो क्या बनते हैं, पोलर सेल्स बनते हैं, और एक जो है वो बनता है ओवम। तो एक में से तीन बेकार हो गए, मतलब एक जो प्राइमरी oocyte है तीन पोलर सेल, पोलर सेल का कोई यूज नहीं होता, धीरे धीरे डीजनरेट कर जाते हैं। एक होता है ओवम, ये ओवम मैच्योर हुआ और इसके आसपास में लेयर्स जो है वो आना शुरू हो जाती हैं। अब ये वाला पूरा सेगमेंट है, इसको एक बार डिफरेंशिएशन कर लो। जैसे यहाँ पे एक से जो है ना वो चार स्पर्म्स बन गए, यानी कि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइटा, जैसे ये आपका स्पर्मेटोगोनिया है, उसके बाद प्राइमरी स्पर्मेटोसाइटा की अगर हम बात करें तो एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से चार स्पर्म्स बन गए, जबकि यहाँ पे एक प्राइमरी स्पर्मे oocyte से, oocyte से आपके पास एक ही ओवम बना, बाकी के तीन जो हैं वो क्या बन गए यहाँ पे, बाकी के तीन आपके बन जाएँगे पोलर बॉडीज या पोलर सेल, जिनका कोई भी यूज यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है, जिनका कोई भी यूज यहाँ पे नहीं होने वाला है। याद रखेंगे ये वाली चीज आप लोग को समझ आएगी दोनों की। एक बार NCERT से फिगर जो है वो लर्न कर लीजिएगा, कहीं पे भी कोई दिक्कत आती है तो बताइएगा। अच्छा देखिए, अब जो एग है, ठीक है, जो ओवम है, उस ओवम के आसपास कुछ लेयर्स होती हैं जिनको आप फॉलिकल के नाम से जानते हो। पहले ये डेवलपिंग फॉलिकल्स होती हैं, फिर मैच्योर फॉलिकल होती है, फिर उसमें से एग जो है वो ऐसे बाहर रिलीज हो जाता है। On the day of fourteenth, ये फीमेल्स की जो एग प्रोड्यूसिंग साइकिल होती है वो 28 डेज की होती है। कितने डेज की? 28 डेज की। तो ये पूरी जो फीमेल की एग प्रोड्यूसिंग साइकिल है वो 28 डेज की है, जहाँ पे एग्जैक्टली फोर्टीन्थ डे जो है वो एग जो है वो फॉलिकल्स में से निकल आता है। तो आपको दो चीजें लर्न करनी है, जब तक एग निकला नहीं है उससे पहले की स्टेजेस को आप फॉलिकल या फिर ग्राफियन फॉलिकल के नाम से जाना जाता है। ग्राफियन फॉलिकल तो डेवलपिंग हो गया, फिर ये मैच्योर हो गया, पहले डेवलपिंग ग्राफियन फॉलिकल है, फिर मैच्योर फॉलिकल है, ठीक है। और जब बाद में आता है तो हम उसे ल्यूटियम का नाम देते हैं। ये स्टेजेस याद रखिएगा। The first stages are the follicles या ग्राफियन फॉलिकल्स। जब एग रिलीज नहीं हुआ उससे पहले की स्टेजेस फॉलिकल होती हैं, तो ये लेयर्स हैं, ये लेयर्स जो हैं वो एग को प्रोटेक्ट भी करती हैं, एग को नरिश भी करती हैं, और बाद में ये रह भी जाती हैं तो ये ल्यूटियम बन जाती हैं जो प्रेगनेंसी में मदद करता है। तो पहले की ग्राफियन फॉलिकल है, बाद की ल्यूटियम है। एग्जैक्टली फोर्टीन्थ डे जो है वो क्या हो रहा है यहाँ पे, एग जो है वो रिलीज हो रहा है। देखो ये जो चार्ट है ना, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल का है। अगर एग फोर्टीन्थ डे निकल के ओव्यूलेशन जो है वो एग्जैक्टली फोर्टीन्थ डे हो रही है, और जिस दिन ओव्यूलेशन होती है उस दिन L S H, F S H और एल एच का लेवल बहुत हाई होता है, ईस्ट्रोजन का लेवल हाई होता है, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम होता है। तो चार चीजें हैं, एल एच है, एफ एस एच है, ठीक है, ईस्ट्रोजन है और प्रोजेस्ट्रॉन है, ईस्ट्रोजन है और प्रोजेस्ट्रॉन है। आपको याद रखना है कि इसमें से तीन चीजों का लेवल हाई होता है और प्रोजेस्ट्रॉन का कम। प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम है क्योंकि प्रेगनेंसी नहीं हो रहा है। मान लीजिए जिस दिन ओव्यूलेशन हुआ, एग जो है वो एम्पुला इस्थमस जंक्शन में आया, एग वहां रह के 48 आवर्स टू 72 आवर्स तक वेट करता है। अगर स्पर्म्स नहीं आ रहे हैं तो वो एग रखा तो नहीं रहेगा एम्पुला इस्थमस में, क्योंकि नेक्स्ट मंथ फिर एक एग तैयार है। तो ये जो एग है ना, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल के थ्रू बाहर निकल जाएगा। मेंस्ट्रुअल साइकिल सिंपली क्या होती है कि जो डेवलपिंग एग है इट इज नॉट फर्टिलाइज, तो इसको बॉडी से बाहर निकालना होगा। इस दौरान फीमेल के कुछ इंपॉर्टेंट हार्मोन्स जो हैं वो भी रिलीज होते हैं और फॉलिकल्स रप्चर होती हैं। एंडोमेट्रियम और मायोमाइट्रियम, स्पेशली एंडोमेट्रियम जो है वो रप्चर होती है। Endometrium is anyway full of blood vessels, तो जब ये, अ, एग को रप्चर, एग टूटेगा तो जो एंडोमेट्रियम है वो भी टूटेगी, उसकी जो ब्लड वेसल्स हैं वो टूटती हैं। देखिए एवरी टाइम एवरी मंथ जब एग जो है ना फोर्टीन्थ डे के बाद जब एम्पुला इस्थमस जंक्शन में आता है तो जो यूट्रस वाला पार्ट है वो अपने को प्रिपेयर रखता है फॉर द प्रेगनेंसी, क्योंकि अगर सडनली प्रेगनेंसी होगी तो यूट्रस को पता नहीं चलेगा और जो डिवाइडेड जो जाइगोट है वो यूट्रस में आ जाएगा, तब इम्प्लांटेशन नहीं हो पाएगी। इसीलिए एंडोमेट्रियम हर महीने अपने को तैयार करता है फॉर दी प्रेगनेंसी। लेकिन जैसे उसे पता लगता है कि एग तो फर्टिलाइज इस महीने नहीं हुआ है तो वो रप्चर हो जाता है, टूट जाता है, शुरू, अ, शेड हो जाता है। तो उसी दौरान एग को भी रप्चर करना होता है और उसको शेड करना होता है। This is your menstrual cycle. तो, अ, पहले वाली फॉलिकुलर फेज कही जाती है, लास्ट वाली ल्यूटियल। प्रोलिफरेशन, अ, फॉलिकुलर को बोलते हैं, सिक्रीटरी फेज जो है वो ल्यूटियल को बोला जाता है। साइकिल्स गोज लाइक दिस कि फ्लूइड, अ, जो है वो तकरीबन टू टू फाइव डेज तक रहता है। किसी किसी का मेंस्ट्रुअल साइकिल दो दिन का होता है, किसी का तीन, किसी का चार, किसी का पांच दिन का, depends on the amount of the blood and blood vessels कितना शेड हुए हैं। तो नेक्स्ट साइकिल जो है जैसे ही ट्वेंटी एट डेज पूरे होते हैं, नेक्स्ट फिर से ये साइकिल जो है वो शुरू हो जाती है। मेंस्ट्रुअल साइकिल तभी होती है जब मैं, जब एग फर्टिलाइज नहीं हुआ है, लेकिन अगर एग फर्टिलाइज हो गया तो क्या? अब जैसे प्राइमरी oocyte था, उसने एक ओवम बनाया, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट मेल में उसने स्पर्म्स बनाए। स्पर्म्स की संख्या चार ज्यादा होती है, इस, मतलब स्पर्म्स की संख्या ज्यादा इसलिए होती है क्योंकि there is very lower chance कि स्पर्म जो है वो एक बार में एग को फर्टिलाइज कर भी देगा या नहीं कर देगा। आपने कई बार ऐसे प्रॉब्लम सुने होंगे जहाँ पे स्पर्म काउंट कम है तो जो कपल जो है वो, जैसे मैंने आपको अभी फोर्थ चैप्टर पहले ही करा दिया है, तो काफी लोगों को ये बात समझ भी आ रही होगी कि अगर मेल्स का स्पर्म काउंट कम है तो वो ओवम को फर्टिलाइज यहाँ पे नहीं कर पाएगा। तो अगर स्पर्म्स नहीं आ रहे हैं तो, तो ओवम जो है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल से बॉडी से बाहर निकल ही गया। But if the sexual intercourse has been done and the sperm has fertilize the ovum, तब सीक्वेंस क्या रहता है? तब सीक्वेंस कुछ इस तरीके से रहेगा, that is 200 million sperms ejaculated at a single time by the male into the by the male male penis and inserted और ejaculated the sperms into the female uterus. Uterus में जाने के बाद अगर एग दोनों ओवरी में से किसी से, देखो दो ओवरीज हैं और हर महीने एक ही ओवरी से अंडा निकलता है, एक ही ओवरी से एग निकलता है, और ये केमिकल जो है वो म्यूचुअल जो है वो हो रखा है, म्यूचुअल कंपैटिबिलिटी है कि हर बार एक ओवरी निकलेगी, फिर ये कभी कभार जैसे आपने देखा होगा कि दो एग जो है वो दोनों ओवरी से निकल आए और दोनों ही फर्टिलाइज हो जाए, that results into the dizygotic twins, ठीक है, डाइजाइगोटिक ट्विंस, ट्विंस बन जाते हैं, है ना। अब यहाँ पे हम उस पॉइंट को बात नहीं करते, हम इसी पे रहते हैं। यहाँ पे क्या होगा कि जो भी स्पर्म्स हैं they will reach towards the ampulla isthmus junction, सारे के सारे स्पर्म्स भाग के एम्पुला इस्थमस जंक्शन में जाएंगे और एम्पुला इस्थमस जंक्शन में ओवम जो है ना वो अपनी प्रोटेक्टिव लेयर के साथ है, जिसमें से एक है कोरोना रेडिएटा और एक है जोना पेल्यूसिडा। कोरोना रेडिएटा बाहर की लेयर होती है, जोना पेल्यूसिडा अंदर की लेयर होती है। और लास्ट में ये जो पर्पल कलर आपको नजर आ रहा है ये प्री विटलाइन स्पेस है, क्या है, फ्लूइड है, जिसको तोड़ के अंदर जाना पड़ता है। अब स्पर्म जो एंटर करेगा, केमिकल सिंथेसिस होगा, और जो स्पर्म सबसे पहले कोरोना रेडिएटा को क्रॉस करके जोना पेल्यूसिडा को तोड़ के और प्री विटलाइन स्पेस के अंदर चला जाएगा, वो एक्रोसोम को तोड़ के जाएगा। एक्रोसोम मैंने आपको बताया था स्पर्म का जो इनिशियल टिप वाला पार्ट होता है वहां पे कुछ ऐसा केमिकल होता है। ना एक चीज और लर्न करनी है, ये प्री विटलाइन स्पेस और एक्रोसोम के अंदर एक केमिकल होता है, जैसे ही एक क्रोमोसोम अंदर एंटर कर गया तो ये दोनों कंबाइन करके, ये तो फ्लूइड है प्री विटलाइन स्पेस का और एक्रोसोम का एक केमिकल, ये कंबाइन करके ये सब चीजें शेड हो जाती हैं और सिर्फ ये बचता है, ठीक है। ओवम अंदर की तरफ, ओवम अंदर की तरफ, और जो, जो स्पर्म एंटर किया है वो। अब ये दोनों अपना अपना जो न्यूक्लियस है, टेल बाहर ही रह जाती है। टेल याद रखिएगा, टेल एंटर नहीं करती है, सिर्फ हेड वाला पार्ट जो है वही एंटर करता है, टेल एंटर नहीं करती है ना। और ओवम और स्पर्म या एंटर करती भी है तो वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, डिसइंटीग्रेट हो जाती है, शेड हो जाती है। ओवम एंड स्पर्म जो है वो फर्टिलाइज करके, मतलब ओवम का जो एक्स है वो फर्टिलाइज करता है, ओवम का एक्स ही होगा हमेशा, और स्पर्म जो आया है उसमें एक्स या वाई होगा। अगर एक्स होगा तो ये फीमेल बन गई, और यही अगर वाई होता तो बच्चा मेल बन जाएगा। अब यहाँ पे फिर से डिप्लॉइड वाली कंडीशन हो जाएगी। जाइगोट में मान लीजिए कि वाई आया था तो एक्स और वाई वाली कंडीशन हो गया। अब ये बन के तैयार है, इसको आप जो है वो क्या बोलोगे, जाइगोट बोलोगे। क्या बोलोगे, जाइगोट बोलोगे, ठीक है। अब इस जाइगोट को इम्प्लांट होना है, एम्ब्रियो बनना है। अब सबसे पहले देखो ये लेयर्स आपको समझ आएंगी, कोरोना रेडिएटा और जोना पेल्यूसिडा, ये दो लेयर जो है वो खत्म करेंगे, फिर वो एग के प्लाज्मा मेम्ब्रेन में या एग में जो है वो रप्चर होके जाएगा। अब यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है, इसको समझना ध्यान से। देखिए मैं दो तीन मिनट लगेंगे, ध्यान से समझ लेना, चैप्टर पूरा समझ आ जाएगा, कोर समझ आ जाएगा आपको। ओवरीज है, ओवरीज में ओव्यूलेशन हुआ, फोर्टीन्थ डे फिम्ब्रिए ने उसको कैप्चर किया, फिम्ब्रिए ने यहाँ पे फर्टिलाइजेशन करवा दिया, एम्पुला इस्थमस जंक्शन है, फर्टिलाइजेशन हो गया, जाइगोट बन गया, टू एन वाली सिचुएशंस फिर से क्रिएट हो गई। अब ये जाइगोट डिवाइड करेगा, पहले ये टू स्टेज, टू सेल स्टेज बनाता है, फिर आपका फोर सेल स्टेज बनाता है, फिर एट सेल। यहाँ पे जोना पेल्यूसिडा करके याद रखिए, कवरिंग जो है वो जोना पेल्यूसिडा की होती है, वो पहले कोरोना रेडिएटा था, जोना पेल्यूसिडा धीरे धीरे रप्चर हो जाएगा। पहले ये जो स्टेजेस है उनको क्लीवेज स्टेज बोलते हैं। जब एट सेल स्टेज आ गया तब आप इसको ब्लास्ट्यूला या ब्लास्टोमियर की स्टेज बोलते हो। Eight to sixteen, eight to sixteen celled stage कहलाई जाती है ब्लास्ट्यूला, या फिर मैं लिख दूं यहाँ पे ब्लास्टोमियर, ब्लास्ट्यूला या फिर ब्लास्टोमियर। ये ब्लास्टुला जो है वो डिवाइड करेगा और बनाएगा मोरेula, मोरेला गैस्ट्रुला बनाता है और गैस्ट्रुला जो है वो ब्लास्टोसिस्ट बनाता है। जैसी ही ब्लास्टोसिस्ट हो जाती है ये यूट्रस की एंडोमेट्रियम वॉल के अंदर आता है और यहाँ पे इम्प्लांट हो जाता है। जो इम्प्लांट होता है उसको ब्लास्टोसिस्ट के नाम से जाना जाता है, जिसमें एक कैविटी, एक एक देखो यहाँ पे जो है ना वो डेवलपिंग सेल्स होते हैं, ठीक है, और यहाँ पे ये कैविटी खाली होती है, ब्लास्टोसिस्ट कैविटी बोलते हैं, ठीक है। और लेयर जो होती है उसको ट्रोफोब्लास्ट के नाम से जानते हैं। ये इनर सेल मास है, ये अब एम्ब्रियो बनाएगा और ये एज इट इज जो है वो यूट्रस के अंदर चिपक जाता है। यूट्रस के अंदर कुछ ऐसे चिपकेगा कि जो वॉल है, जो एम्ब्रियो है, वो एक तरफ कनेक्टेड होगा। ये प्लेसेंटा विलाई हो गया जो बच्चे को प्लेसेंटा जो है वो मदर टू बेबी कनेक्ट कर देगा। और यहाँ पे होगी अम्बिलिकल कॉर्ड, ये पूरी जो है ना वो आपकी अम्बिलिकल कॉर्ड होती है जो बच्चे को जोड़ती है। इसी में से आपका प्लेसेंटा जो है वो भी डेवलप करता है। तो यहाँ पे आप याद रखिए इम्प्लांटेशन के बाद सबसे पहले फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस अपीयर होती हैं ट्रोफोब्लास्ट में, जिनको कोरियोनिक विलाई के नाम से जानते हैं। किस नाम से? Chorionic villi. Chorionic villi, chorionic villi ऐसे करके फिंगर्स होती हैं, और जो एंडोमेट्रियम होता है वो भी फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है। तो एंडोमेट्रियम के अंदर कोरियोनिक विलाई ऐसे फिक्स हो जाती हैं, जिसकी वजह से बच्चे का ये जो बैग है ना वो यहाँ पे डेवलप हो जाता है। यहाँ पे एक यॉक सैक हो गया, फीटस जो है वो एकदम से प्लेसेंटा के साथ कनेक्टेड हो गया। मदर के साथ जिस चीज से कनेक्टेड होता है उसको प्लेसेंटा बोलते हैं। और प्लेसेंटा क्या कर रही है, ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट जो है वो सप्लाई करने का काम करती है। प्लेसेंटा कनेक्ट करता है, प्लेसेंटा जो है ना वो एम्ब्रियो को अम्बिलिकल कॉर्ड के साथ कनेक्ट करता है, जो कि एम्ब्रियो के अंदर जो भी कुछ वेस्ट मटेरियल है उसको बाहर निकालने का काम कर रहा है। प्लेसेंटा नरिशमेंट और कार्बन डाइऑक्साइड देती है, साथ में जो वेस्ट मटेरियल प्रोड्यूस किया जाता है बच्चे के द्वारा वो भी बाहर निकाला जाता है, और इसमें पूरा अम्बिलिकल कॉर्ड के साथ इसको कनेक्ट किया जाता है। आपको याद रखना है इस पूरे प्रोसेस में ह्यूमन फीमेल्स रिलीज। अच्छा, यहाँ पे जो सर्विक्स होता है वहां पे एक म्यूकस का प्लग भी जम जाता है, तो जब बच्चा पूरा डेवलप हो जाएगा तब बाद में प्रेशर से ये प्लग जो है वो खुल जाता है। कई बार आपने मूवीज वगैरह में सुना होगा, अरे वाटर बैग बच्चे का जो है फट गया, वाटर बैग खुल गया, तो वो यही होता है, जो सर्विक्स का जो सर्विक्स के अंदर जो म्यूकस जमा है ना वो रप्चर हो जाता है, यहाँ पे वो खुल जाता है, जिसकी वजह से ये पूरा पार्ट खुल जाएगा। यहाँ पे हॉर्मोन्स जो है वो ज्यादा रिलीज होते हैं फीमेल्स में कंपैरेटिवली। एच सी जी, ये मैंने आपको बताया था, एच सी जी कौन सा हार्मोन है, ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन। ये वो हार्मोन होता है जो प्रेगनेंसी के जस्ट बाद यूरिन में आने लग जाता है हार्मोन, और जिससे प्रेगनेंसी किट जो है उनकी हेल्प से टेस्ट भी किया जा सकता है। तो जैसे ही कोई फीमेल फर्टिलाइज होती है और एग जो है वो यूट्रस में आ जाता है, तब ये हार्मोन जो है वो ब्लड में होता है आपके, और ब्लड में जो है ना वो ये शो करने लग जाता है, मतलब ब्लड में शो करने लग जाता है that a embryo is developing. तो ये तभी आता है एचसीजी जब ये यूट्रस में पहुंच गया बच्चा। उसके बाद आ, मतलब embryo, not a baby, it's just a embryo. Human placental lactogen, oestrogen, progesterone, relaxin और ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन हालांकि जो है वो प्रेगनेंसी हार्मोन है, यहाँ पे ये प्रेगनेंसी को कंप्लीट कराने में मदद करता है। फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स जिसको कहते हैं यहाँ पे, when nine months has been completed, और इस नाइन मंथ्स में एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम और पेरीमेट्रियम इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। बच्चे में भी ये तीन लेयर्स जो हैं वो डेवलप होना शुरू हो जाती हैं, जिसमें से कुछ लेयर जो है वो क्या बना रही है। अच्छा, जैसे ही डेवलप फर्टिलाइजेशन हुआ एंड प्लेसेंटा प्लेसेंटा से जैसे ही एम्ब्रियो कनेक्ट होता है, It start developing the parts of the body, ठीक है। जैसे कि फोर्थ वीक के कंप्लीट होते इससे पहले, फोर्थ वीक के कंप्लीट होने से पहले ही जो है ना वो यहाँ पे बच्चे का हार्ट बन जाता है। लिम्स जो है वो सिक्स्थ वीक में बन जाते हैं। तो एक छह वीक की फर्टिलाइजेशन में बच्चे के लिम्स फॉर्मेशन होना शुरू हो जाता है। This is important, you need to learn, ठीक है। ये पूरा पार्ट याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फर्टिलाइजेशन और इम्प्लांटेशन की हम बात करेंगे तो एग्जैक्टली फ्यूजन जो है वो फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। जोना पेलिसिडा लेयर के साथ जो है वो आ, उसको काफी सेल्स जो है वो डेवलप करने पड़ते हैं यहाँ पे। Blastomere, trophoblast, inner cell mass, ये सब लर्न करके रखिएगा। ट्रोफोब्लास्ट लेयर एंडोमेट्रियम के साथ कनेक्ट होती है, ठीक है। यूट्राइन जो सेल्स हैं वो जल्दी जल्दी डिवाइड होते हैं और जो सेल ऑफ जो ब्लास्टोसिस्ट और ट्रोफोब्लास्ट वाले सेल्स हैं जिन्होंने कोरियोनिक विलाई जो है वो बना लिया, ब्लास्टोमियर जो है जब ब्लास्टोसिस्ट में अटैच्ड हो गया तब एम्ब्रियो की फॉर्मेशन बहुत जल्दी जल्दी होती है, ठीक है। आपके ncert में फिफ्टी थर्ड पेज है शायद, फिफ्टी थर्ड या फिफ्टी फोर्थ पेज पे कहीं पे आ, जो वीक्स हैं उनके बारे में लिखा हुआ है, तो just go through that once please, है ना। कौन से वीक में क्या चीज़ जो है वो हो रही है, फॉर्मेशन जो है, तो फोर्थ वीक में, फोर्थ वीक से पहले हार्ट बन गया, then limbs की फॉर्मेशन होती है, धीरे धीरे ऑर्गन्स बनना जो है वो यहाँ पे शुरू हो जाते हैं। And the complete embryo forms in nine months. कितना? Nine months. प्रेगनेंसी को थर्टी सिक्स वीक्स हो जाते हैं तभी डिलीवरी जो है वो कराई जाती है। सो आइडियली डिलीवरी जो है ना वो थर्टी सिक्स वीक्स के बाद ही कराई जाती है, ठीक है। मतलब ट्वेंटी एट, कभी कभी थर्टी टू अगर अर्ली डिलीवरी है। एंडो, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म, ठीक है, एंडोडर्म, एक्टोडर्म और मीजोडर्म, यस, ये तीन लेयर जो है वो आपके ऑर्गन्स बनाना शुरू कर देती हैं और यही जो है ना वो स्टेम सेल्स भी बनाती हैं, याद रखिएगा। यही तीन लेयर जो है ना ये स्टेम सेल्स भी बनाती हैं। सो वीक्स के अकॉर्डिंग जो बच्चा है उसका डेवलपमेंट होना शुरू हो जाता है। फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स तब बोलते हैं जब बच्चा पूरी तरीके से डेवलप जो है वो हो चुका है। और डिलीवरी ऑफ द फीटस को आप क्या बोलते हो? पार्चुरेशन बोलते हो। Delivery of the fetus is parturition. Human pregnancy now months की है पूरी, जिसको जेस्टेशन पीरियड के नाम से जाना जाता है, ठीक है। जेस्टेशन, जेस्टेशन याद रखिएगा। और यूट्रस बहुत ही सीवियर या विगरस कॉन्ट्रैक्शन करती है, तब जाके यूट्रस के अंदर से फीटस जो है वो बाहर आता है। और बाहर आने के लिए ऑक्सीटोसिन एक इंपॉर्टेंट हार्मोन है जो यहाँ पे रोल प्ले कर रहा है। यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन और ऑक्सीटोसिन सिक्रीशन, ये फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स होता है। डेवलपिंग एम्ब्रियो अगर वो पूरा डेवलप हो चुका है, वो ऑक्सीटोसिन रिलीज, वो प्रेशर यूट्राइन जो वॉल है उस पर प्रेशर डालता है, प्रेशर क्रिएट करता है। इन टर्न जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वो ऑक्सीटोसिन रिलीज करती है, it causes the labour pain. और ये लेबर पेन जब बढ़ जाते हैं तभी तो बोला जाता है ना कि अब बच्चा डेवलप हो गया, बच्चा एक्सपेल होने वाला है, बच्चा जो है वो बाहर निकलने वाला है। लैक्टेशन बच्चे को मिल्क से रिलेट करती है। जब बच्चा पैदा हो जाता है तो उसके बाद लैक्टेट करना होता है, तो जो मेमोरी ग्लैंड है फीमेल का, which has the mammary lobes and mammary lobules, it develops the colostrum या कोलोस्ट्रम के नाम से जाना जाता है। कोलोस्ट्रम जो फर्स्ट बेबी होता है तो उसके लिए ये बोलते हैं कि सिक्स मंथ तक बेबी को पानी भी नहीं देना है, सिर्फ मदर मिल्क देना है, ठीक है। छह महीने तक पानी भी नहीं देना, मदर मिल्क देना है। जो कोलोस्ट्रम होता है उसके अंदर बहुत सारी एंटीबॉडीज होती हैं, आई जी ए, आई जी जी होती हैं। तो बच्चे को छह महीने तक सिर्फ मदर मिल्क देना है and mother milk is defined as colostrum. This is the full of vitamin, minerals या जो भी बच्चे को पूरा कार्बोहाइड्रेट है, जो भी कुछ चाहिए बच्चे को, वह जो भी उसको न्यूट्रिशन वैल्यू चाहिए अगले छह महीने तक। देखो you can not make him make him और her feed on the food. दांत तो है नहीं उसके, है ना, दांत आई नहीं अभी, एम्ब्रियो बेचारा छह महीने तक तो उस छह महीने तो किसी डेवलपिंग एम्ब्रियो को या जो बच्चा बाहर निकला है embryo which turns into the baby and came out of the body, उसको छह महीने तो यही रियलाइज करने में लग जाता है, अच्छा अब मैं बाहर आ चुका हूँ। नौ महीने तक एक जगह पे रहने के बाद एंड सेल्स डेवलप, सेल्स हैं कुछ क्या है, जाइगोट ही तो है, वही तो डेवलप होके एक बच्चा बन गया ना। तो छह महीने तक बच्चा नॉर्मल होता है, इसीलिए छह महीने तक बोलते हैं कि ब्रेस्ट फीडिंग या मेमोरी, मेमोरी ग्लैंड जो है उसी पे बच्चे को फीड कराना चाहिए, इसीलिए females have the mammary gland. So I hope ये चैप्टर आपको समझ आ गया होगा। This is the summarised form, बाकी तो डिटेल में बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन ये समराइज्ड फॉर्म है, है ना। तो आप यहाँ से पूरा पार्ट रिवाइज कर लीजिए। Whatever is the doubt और द क्वेरी या एनी करेक्शन आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। एंड एज I have stated, एक, नौ और सोलह, वन, नाइन एंड सिक्सटीन ये चैप्टर्स आपके नहीं आ रहे हैं, ये आप कमेंट बॉक्स में कंफर्म कर दो। नेक्स्ट चैप्टर आपका चैप्टर नंबर फाइव होगा। अब रिप्रोडक्शन वाला पार्ट आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है, एक बार आप ध्यान से देख लीजिए। कहीं पे भी तीनों चैप्टर्स में से भी कहीं पे टू, थ्री, फोर में आपको कोई डाउट है तो मुझे बता दीजिए। अगला वीडियो आपका जो है वो सैटरडे को आएगा और सैटरडे को हम करने वाले हैं fifth chapter, that is your chromosomal inheritance, है ना। तो वो जेनेटिक्स और जेनेटिक्स वाला है, तो ये शायद उससे रिलेटेड है, ठीक है। चलें अभी शुरू करें। <clears throat> अब आपकी कोई भी डाउट होंगे आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखोगे। बाकी we'll do a live session also. Sunday को एक लाइव सेशन प्लान करते हैं जहाँ पे आप अपने डाउट्स जो है वो मुझसे पूछ लेना। संडे को I plan a live session of two things. एक तो बायो में क्या सेवेंटी में से सेवेंटी मार्क्स आ सकते हैं, दूसरा अगर आ सकते हैं तो कौन से दो तरीके हैं, और लास्ट एक महीने में ना अब आपको क्या करना चाहिए, है ना। तो वही चीजें मैं रिवीजन करा रही हूँ। एक महीने में सिलेबस को आप डिटेल में तो नहीं पढ़ सकते, पर सिलेबस को रिवाइज कर सकते हैं और सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हैं। So hope to see you soon in the next class, chapter number five, Saturday live video, Saturday video होगा आपका।
And I meet you on Sunday for the live sessions, ठीक है। लाइव सेशन जरूरी है ताकि आप डायरेक्टली मुझे अपनी बात बोल सकते हो। Thank you so much, bye bye, good night, take care and, uh, uh, just revise this, uh, class and अपनी जो, जो भी आपके पास कंटेंट होगा, जो भी बुक है, मैं तो बोलूँगी आपको कि स्टिक टू ncert, 101% चीज़ें ncert से ही आनी है, ठीक है। So thank you so much, bye bye.